तो हमने कल basics, good evening, good evening, कल हमने बेसिक्स के बारे में बात किया, स्टॉक मार्केट के बेसिक्स के बारे में। आज हम थोड़ा सा आगे जाएंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे ट्रेडिंग सिस्टम क्या होती है, ट्रेडिंग के मायने क्या होते हैं, ट्रेडिंग एक्चुअली क्या होती है, उसमें क्या लॉजिक होता है, किस तरह से लॉजिक अप्लाई किया जाता है। तो संडे से जो बूट कैंप चालू होंगे, संडे से जो हमारा थर्टी डे चैलेंज चालू होगा, what is thirty day challenge? Thirty days में हम चार से पांच बूट कैंप में एक सीक्वेंस में सब कुछ सीखेंगे। So that is the thirty days straight to profit challenge, जो एक पेड चैलेंज है जो हमारे पेड मेंबर्स के लिए होता है, बट उससे पहले ये बेसिक बूट कैंप होता है जो सबके लिए ओपन होता है। तो वो जो पेड चैलेंज होगा या जो बूट कैंप्स होंगे, वहां पे हम स्विंग, स्कैल्पिंग, इंट्राडे सब कुछ सीखेंगे। इस संडे को इक्विटी के बारे में, अगले संडे को साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, उसके अगले संडे को प्राइस एक्शन के बारे में और उसके अगले संडे को ऑप्शन के बारे में। तो चार से पांच अलग-अलग बूट कैंप होंगे वहां पे। लास्ट में बताऊंगा कुछ लोगों को उसमें हिस्सा लेना है, पेड मेंबर बनना है, उसके लिए क्या प्रोसेस है लास्ट में बताऊंगा। अभी हम फोकस करेंगे लर्निंग में। I am going bit slow क्योंकि कुछ लोग अभी भी जुड़ रहे हैं। तो अमृतपाल जी, अश्विनी कुमार जी, अविनाश जी, gamers loop army, Imran ji, Kumaresh ji, Manohar Pawar ji, Mohit ji, Kiran Pawar ji, अ, पूनम जी, प्रियंका जी, प्रमिता जी, राम जी, संकेत जी, सारा जी, श्लोक जी, श्लोक उपाध्याय जी, एसपी पांडे जी, सर-, सरबन दास जी, अम, कुछ नाम शायद मैं मिस कर दूंगा, सुकांत परिडा जी, एम के सुरेश जी, वसंत पाटिल जी और विनस, विंस शर्मा जी। सो सभी का स्वागत है और अभी हम शुरुआत करने जा रहे हैं। मैं भी कुछ नाम मैंने मिस कर दिए बीच में कहीं पे, जेम्स या खान, खान जी का नाम मिस हो गया था, खान जी, जेम्स, दीपाली जी, विकास जी, अविनाश जी, कुछ नाम मिस हो गए थे। हार्दिक जी भी दिखे थे मुझे कहीं पे। सो कुछ नाम मैंने मिस कर दिए थे, Manohar Pawar ji and so on. Okay, so कल हमने ये समझा कि ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, इन्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है। वीडियो ऑलरेडी ग्रुप में पड़ा है अगर आपने मिस किया हो तो। और ऑर्डर्स के बारे में थोड़ा बहुत समझा कि ऑर्डर्स क्या होती है, और चार्ट के बारे में भी समझा कि किस तरह से कैंडल चार्ट बनता है। आज हम ट्रेडिंग सिस्टम क्या होती है उसके बारे में बात करने वाले हैं। या good evening James ji. So trading system is nothing but some logic, okay. तो इसके बारे में अभी हम शुरुआत कर रहे हैं। ये Disclaimer है, स्टैंडर्ड Disclaimer है कि मैं कोई रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ, ना ही मैं कोई एडवाइस दे रहा हूँ, ना ही मैं कोई सलाह दे रहा हूँ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की। मैं आपको सिर्फ एज ए एडुकेटर लीगली आपको सिखा रहा हूँ और जो भी सिखाऊँगा आपको किसी से एडवाइस लेना है तो एडवाइस लेके या आपके खुद के खुद के ओन रिस्क पे सोच समझ के आपको ट्रेडिंग करनी है। आज हम पहले ये सीखेंगे कि ट्रेडिंग की एक प्रोबेबिलिटी है और ट्रेडिंग के अलग-अलग मेन चार पिलर्स है, उसके बारे में समझेंगे, सिलेक्शन के बारे में समझेंगे और इक्विटी का थ्री डब्ल्यू रूल समझेंगे, जिसके साथ हम स्विंग की एक सिंपल ट्रेडिंग सिस्टम को समझने की कोशिश करेंगे। पहले तो एक चीज समझ लेते हैं कि what is trading system. Trading system is just a logic कि एक चीज दूसरे चीज से होने की ज्यादा संभावना है, नथिंग एल्स। एक सिंपल एक्सपेरिमेंट करके आपको अभी मैं दिखा रहा हूं। कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो बाद में अभी बीच में आप पूछोगे तो मैं नहीं जवाब दे पाऊंगा। मेरा पर्सनल नंबर दे रहा हूं, ये मेरा पर्सनल नंबर है। आपके मन में कोई भी डाउट होगा तो दो ऑप्शन है, एक तो लास्ट तक रुक के लास्ट में पूछ सकते हो, या तो फिर ये नंबर पे पूछ सकते हो। बट बीच में अगर आप कुछ पूछोगे तो शायद मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा, because it is not possible कि मैं सिखा भी रहा हूं, जवाब भी दे रहा हूं, that is not possible. Okay fine. Now एक सिंपल एक्सपेरिमेंट करते हैं हम कि आपको तो कल ये समझ में आया कि ट्रेडिंग क्या होती है, कि जैसे आपने सत्तर पे बाय किया, अगर पचास पे वो स्टॉक गिर रहा है तो आप सेल कर रहे हो, बीस रुपए का लॉस कर रहे हो, और एक सौ दस पे अगर जा रहा है तो आप चालीस का प्रॉफिट कर रहे हो, राइट, और एक सौ दस पे भी सेल कर रहे हो। ये सिंपल ट्रेड का डेफिनेशन है। अभी जब हम चार्ट देखते हैं तो सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या बेसिस पे ये करना है, ये जो बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, क्या बेसिस पे करना है। क्योंकि अगर रिलायंस का भी मैं चार्ट देख रहा हूं तो इसमें इतने इंडिकेटर्स है, इतने अलग-अलग टाइम फ्रेम है, तो मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या बेसिस पे ये पता चलाना है, पता लगाना है कि ये ऊपर जाने की संभावना है या नीचे जाने की संभावना है। तो ये जो संभावना है उसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी इज अ संभावना, और आपको ये अंडरस्टैंड करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस सीखना पड़ेगा, जिसका बेसिक पार्ट आज आप सीख रहे हो।
पहले तो समझ लेते हैं, एक सिंपल रैंडम ट्रेडिंग एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। रैंडम ट्रेडिंग एक्सपेरिमेंट, सपोज करो, सपोज करो कि आप without any logic, without any trading system, without any technique, अगर आप एक रैंडम ट्रेडिंग एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो जहाँ पे आप हंड्रेड ट्रेड्स लोगे, कोई भी शेयर, कोई भी शेयर अगर दो सौ पचास पे पहुँचता है, जस्ट फॉर एग्जांपल, तो आप दस रुपए का टारगेट लगाओगे और दस रुपए का स्टॉप लॉस लगाओगे और बाय करोगे। आपको चार्ट पता नहीं, आपको कैंडल पता नहीं, आपको कंपनी का नाम पता नहीं, आपको कुछ भी नहीं पता। आप बाय कर रहे हो, दस रुपए का स्टॉप लॉस, दस रुपए का टारगेट, ऊपर प्रॉफिट नीचे लॉस। और ऐसे हंड्रेड ट्रेड अगर आप ले रहे हो तो क्या होगा, पचास ट्रेड टॉस है ना ये, it's just like a toss, पचास विनर होंगे, पचास लूजर होंगे, राइट, करेक्ट और not? Let me know in the chat box, correct और नॉट? कंप्लीटली रैंडम है ना ये, दिस इज कंप्लीटली रैंडम। पचास विनर होंगे, पचास लूजर होंगे। या नाउ सपोज करो कि अभी हमने यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज कर दिया टारगेट टू सेवेंटी, मगर स्टॉप लॉस टू फोर्टी रखा दस रुपए का। अभी क्या होगा? नाउ मैथमेटिक्स आपको ये बोलता है कि ये जो डिस्टेंस है ये आधा है, ये डबल है, ये दस रुपया है, ये बीस रुपया है। इसका मतलब यहाँ पे आधी बार पहुंचेगा, थर्टी थ्री, थर्टी फोर टाइम्स पहुंचेगा, और यहाँ पे डबल टाइम्स पहुंचेगा, सिक्सटी सिक्स टाइम्स पहुंचेगा। करेक्ट है, सिंपल मैथमेटिक्स है। क्योंकि ये आधे डिस्टेंस पे है डबल पहुंचेगा, क्योंकि डबल डिस्टेंस पे आधी बार पहुंचेगा। इसका दोस्तों साफ एक मतलब है कि अगर आप रैंडमली आंख बंद करके भी ट्रेडिंग करोगे तो भी आपको एक्चुअली मेजर लॉस होना नहीं चाहिए। थर्टी फोर सपोज दो सौ रुपये आपको मिल रहा है प्रॉफिट पे, माइनस सिक्सटी सिक्स इंटू हंड्रेड अगर आप करोगे तो अप्रोक्सीमेटली दो सौ आता है, no profit no loss, zero हो जाता है। इसका मतलब यहाँ पे अगर जो ब्रोकरेज है, आजकल ब्रोकरेज बहुत जगह जीरो है और टैक्सेस निग्लिजिबल है, तो इसका मतलब कि अगर आप विदाउट एनी लॉजिक भी ट्रेडिंग करोगे तो भी बड़ा लॉस आपका होना नहीं चाहिए। फिर लॉस क्यों हो रहा है?
लॉस इसीलिए हो रहा है क्योंकि हमने साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट को समझा नहीं। हम क्या करते हैं, हम शुरुआत शुरुआत में बड़ी बड़ी रिस्क लेके ट्रेड करते हैं और जब लॉस की बारी आती है तब हम एवरेजिंग करते हैं, स्टॉप लॉस लेते नहीं है, इसीलिए बड़े लॉसेस होते हैं। इसमें मन में फियर क्रिएट होता है और फियर क्रिएट होने के बाद आप क्या करते हो, प्रॉफिट को छोटा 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 करते जाते हो और लॉसेस को बड़ा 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 करते जाते हो, क्योंकि आपको लेना ही नहीं लॉस, एवरेजिंग करते जाते हो और इसी कारण सारे लॉसेस हो रहे हैं। मैथमेटिकली तो कोई वैसी प्रोबेबिलिटी कम है बहुत कि आपके बड़े लॉसेस होंगे। नाउ अगर आपको ये रैंडम ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट समझ में आया है तो आपको ये भी समझना पड़ेगा, तो ऐसे रैंडमली ट्रेडिंग तो आप नहीं करोगे। अगर आप ट्रेडिंग करोगे तो कुछ ना कुछ दिमाग लगाओगे, कुछ ना कुछ लॉजिक लगाओगे। ये लॉजिक जो होता है उसी को बोलते हैं ट्रेडिंग सिस्टम। अगर आपको आपके दोस्त के साथ एक दोस्ती यारी में बेट लगानी है बैटिंग पे, क्रिकेट पे बैटिंग पे, तो आप विराट कोहली पे या रोहित शर्मा पे बेट लगाओगे या बुमराह पे लगाओगे? बैटिंग पे लगाना है, बैटिंग पे अगर बेट लगाना है तो आप ऑब्वियसली रोहित शर्मा पे लगाओगे, और बॉलिंग पे अगर आपको बेट लगाना है तो बुमराह पे लगाओगे। लॉजिक है ना, क्योंकि विराट को विराट कोहली या रोहित शर्मा बैट्समैन है और बुमराह बॉलर है। तो सेम वे हर एक ट्रेडिंग सिस्टम में कुछ ना कुछ लॉजिक होता है जो आपको हायर प्रोबेबिलिटी देता है कि ये जो आप अगर ट्रेड ले रहे हो और आपके 34 विनर हो रहे हैं और 66 लूजर हो रहे हैं, अगर यहाँ पे 5 रुपया है, यहाँ पे 10 रुपया है, तो कुछ ना कुछ लॉजिक आपको बिल्ड करना है या होना चाहिए जिससे कि ये नंबर जो है ना 40 50 60 तक पहुंचे और ये नंबर भी आपका 40 50 नीचे आ जाएगा। ऑब्वियसली अगर प्रोबेबिलिटी बढ़ रही है तो ज्यादा विनर होंगे, कम लूजर होंगे। तो ये जो लॉजिक है उसको बोलते हैं trading system. Trading system is nothing but logic to increase your probability. Now before understanding technical analysis, अभी हम धीरे-धीरे टेक्निकल एनालिसिस समझने की कोशिश करने वाले हैं। पहले तो ये समझ लेते हैं कि हम क्या टाइप के मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं। करेंसी या कमोडिटी मार्केट जो होता है ना, वो रिवर्सल मार्केट होता है, मीन रिवर्जन मार्केट होता है। और जो हमारा निफ्टी, बैंक निफ्टी या इंडाइसेस या इक्विटी का शेयर का मार्केट होता है ना, ये ट्रेंड फॉलोइंग मार्केट होता है।
डिफरेंस देख लो, अच्छे से देख लो ये दोनों ग्राफ को। ऊपर का जो है वो निफ्टी का चार्ट है, नीचे का जो है तो यूरो अगेंस्ट यूएसडी है, euro against USD. Forex trading India में बैन है और आप अगर कोई ऐप से कर रहे हो तो वो गलत है, आपको फॉरेक्स ट्रेडिंग नहीं करनी है। मैं यहाँ पे चार्ट सिर्फ आपको डिफरेंस समझाने के लिए बता रहा हूँ। यूरो अगेंस्ट यूएसडी का चार्ट भी मंथली है, बट ये पूरा साइडवेज है। बट इंडेक्स का या कोई भी चार्ट, अच्छे स्टॉक का चार्ट ट्रेंडिंग होता है। एक बहुत सिंपल चीज है, सी इंडिया का जो रुपया था वो डॉलर के हिसाब से सत्तर रुपया डॉलर था, अभी अस्सी हो गया, बट सत्तर से अस्सी होने को दस साल लगा। बट अगर आपने शेयर मार्केट थोड़ा भी देखा है तो एक शेयर को सत्तर से अस्सी भागने में दस मिनट भी नहीं लगता है, भाग सकता है दस मिनट में सत्तर से अस्सी, पंद्रह परसेंट भी, राइट। सो इसीलिए ये जो मार्केट है ना, ये ट्रेंडिंग मार्केट है और ऐसे मार्केट में हमें ट्रेंड फॉलोइंग करना है। ट्रेंड फॉलोइंग का रूल क्या होता है? सी, जब आप साइडवेज मार्केट में होते हो, जैसे मैंने बोला ना अभी करेंसी मार्केट, तो साइडवेज मार्केट का रूल क्या है कि जो भी ऊपर आ रहा है वो नीचे आएगा और जो भी नीचे जा रहा है वापस ऊपर आएगा। ये उसको बोलते हैं mean reversion market. Whatever is going up will come down, whatever is going down will come up. ये होता है मीन रिवर्जन मार्केट। और ट्रेंडिंग मार्केट जो है, जैसे कि इक्विटी या इंडाइसेस ऑल ओवर वर्ल्ड, ये ट्रेंडिंग मार्केट होता है। यहाँ पे रूल क्या है? Whatever is high will go higher and whatever is low will go lower. इसका मतलब ट्रेंड के साथ चलो, फॉलो द ट्रेंड, ये यहाँ का रूल होता है, ओके, इक्विटी मार्केट का। तो अभी हम इक्विटी या इंडेक्स मार्केट की बात कर रहे हैं, तो हमें ट्रेंड फॉलोइंग, ट्रेंड फॉलोइंग पे ध्यान देना है, जिससे कि हमारी प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। We want to increase probability, और कुछ नहीं चाहिए हमें, we just want to increase our probability. एक सिंपल चीज है ना, वेरी बेसिक चीज। सी, अगर अगर एक ढलान है, ढलान, ठीक है, अगर ये ढलान है, ये ढलान के ऊपर से आपको कार या बाइक नीचे लेके आनी है तो आप विदाउट पेट्रोल न्यूट्रल पे लेके आओगे, पर ऊपर लेके जाना है तो बहुत ज्यादा पेट्रोल और इंजन पावर लगेगा। नीचे चल के भी आना है आराम से चल के आओगे, ऊपर चढ़ के जाना है तो थक जाओगे। तो ट्रेंड के साथ जाना कभी भी इजी होता है। अगर डेली पे, अगर डेली में अगर कोई स्टॉक इस तरह से अगर डेली में बढ़ रहा है, डेली टाइम फ्रेम पे, तो ये जो लेंथ है ये बड़ी है और ये छोटी है, ये बड़ी है, ये छोटी है, ये बड़ी है, ये छोटी है, ये बड़ी है, ये छोटी है, ये बड़ी है। तो ऑब्वियसली जब आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो वन आवर में, जो डेली का छोटा भाई है, यानी छह सात कैंडल मिलके डेली होती है, तो आपको ऐसे स्ट्रॉन्ग स्टॉक में लॉन्ग का ही सोचना है, या रादर उल्टा आप बोल सकते हो कि ऐसे ही स्टॉक में आपको स्विंग ट्रेडिंग करनी है आवरली में, जिसमें डेली में मार्केट स्ट्रांग हो। आई रिपीट, आपको ऐसे ही स्टॉक को चुनना है स्विंग ट्रेडिंग के लिए जिसमें डेली में मार्केट स्ट्रांग हो। आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी ना, because trend is your friend. आप ट्रेंड के साथ ट्रेड कर रहे हो। नाउ आपको ये समझना पड़ेगा कि जब आप ट्रेडिंग करोगे, अभी इंडाइसेस को थोड़ा सा बाजू में रखते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको व्यू बनना सीखना पड़ेगा, जब आप ऑप्शन सीखोगे तब सीखोगे। बट जब आप इक्विटी में ट्रेड कर रहे हो तो आप पहले चाहते हो कि आप बढ़िया ट्रेंडिंग स्टॉक सिलेक्ट करो, बढ़िया ट्रेंडिंग स्टॉक सिलेक्ट करो। नाउ ये मैंने कई बार वेबिनार में सिखाया है, वापस एक बार सिखा देता हूं कि अलग-अलग टाइप के ट्रेंड होते हैं मार्केट में। एक ट्रेंड होता है weak trend, weak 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 trend, यानी स्लो गाड़ी, माल डब्बा जा रहा है, प्राइस है ना बड़े बड़े रिट्रेसमेंट कर रही है, ये बड़ा, इसको बोलते हैं रिट्रेसमेंट। ऊपर तो जा रही है प्राइस धीरे धीरे, पर बड़े बड़े रिट्रेसमेंट कर रही है। ये किसके लिए अच्छा है? ये इन्वेस्टर के लिए अच्छा है। क्यों? क्योंकि उसको आठ दस साल का टाइम है और वो चाहता है सस्ते में मिले, तो वो यहाँ पे 200 एमए पे खरीदता है। जनरली, जनरल बोल रहा हूं, 200 MA is suppose to be a slow trend, very slow, okay. तो ये 200 एमए हो गया आपका। Now there is another trend which is 50 MA, medium trend, 50 MA, 50 EMA जो भी है, मीडियम ट्रेंड, मीडियम स्पीड से गाड़ी जा रही है। उसके ऊपर आता है स्ट्रॉन्ग ट्रेंड 20 एमए।
और उसके ऊपर आता है super strong trend, that is called ten EMA. EMA का मतलब भी आपको मैं समझाने वाला हूं। तो ये ईएमए क्या होता है ये सब सीखोगे, बट जनरली आप अभी ये समझ लो कि यहाँ पे प्राइस जो है बहुत तेजी से बढ़ रही है, यहाँ पे थोड़ा कम तेजी से बढ़ रही है, यहाँ पे और कम तेजी से बढ़ रही है, यहाँ पे स्लोली स्लोली बढ़ रही है। ओके, तो ये स्लो ट्रेन है, ये मीडियम ट्रेन है, ये फास्ट है, ये सुपर फास्ट बुलेट ट्रेन है। आप जब ट्रेडिंग करोगे तब आप चाहोगे, जैसे आपको स्विंग ट्रेडिंग करनी आवरली में, तो आप चाहोगे कि आप ऐसा स्टॉक सिलेक्ट करो जिसमें डेली में जबरदस्त ट्रेंड है, यानी जबरदस्त बाइंग हो रही है, सेलर डरा हुआ है, सेलर सहमा हुआ है और बायर पूरा कंट्रोल कर रहे हैं। Because trading is all about domination. Buyer seller को कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, तभी बायर बनना है। तो आपको ऐसे वाले ट्रेंड को पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो दैट इज कॉल्ड सिलेक्शन। मैं आपको सिलेक्शन भी सिखाऊंगा, पूरा सिस्टम सिखाऊंगा। तो पहले तो आप सिलेक्शन करोगे, उसके बाद आपका ट्रेडिंग होगा। और सिलेक्शन करने के लिए आप जैसे अभी स्विंग की बात करते हैं, स्विंग की अगर आप बात कर रहे हो तो आप पहले डेली में सिलेक्शन करोगे और ट्रेडिंग करोगे वन आवर में या थर्टी मिनट में। मैं अभी वन आवर की सिस्टम आपको बता रहा हूं। Now we are coming to most important part कि मैंने बोला था आपको कि चार पिलर्स है। फर्स्ट पिलर इज योर कवच कुंडल, इसका मतलब रिस्क मैनेजमेंट। सबसे इंपॉर्टेंट है रिस्क मैनेजमेंट। एक पिलर है आपका रिस्क मैनेजमेंट, और बाकी के तीन पिलर कौन से हैं जिसको हम बोलते हैं अमर अकबर एंथनी या Brahma Vishnu Mahesh, that is selection, level और प्राइस एक्शन। तो ये चारों चीजें मैं आपको डिटेल में अभी सिखाऊंगा और मैं आपको स्विंग की सिस्टम भी दिखाऊंगा, ठीक है। पहले चलते हैं, पहली चीज सीखते हैं, ये जो चार पिलर है, सबसे पहली चीज सीखते हैं risk management for equity. Equity की ट्रेडिंग की बात हो रही है ना, risk management for equity. Simple rule है, बहुत सिंपल रूल है। पहले आपको एक कैपिटल लेना है। जैसे मैंने डिसाइड किया कि मैं पहली बार ट्रेडिंग कर रहा हूं, स्विंग ट्रेडिंग कर रहा हूं, मेरा कैपिटल ट्वेंटी थाउजेंड है, जस्ट फॉर टेन थाउजेंड भी हो सकता है, ट्वेंटी थाउजेंड मेरा कैपिटल है सपोज, और मैं स्विंग ट्रेडिंग चालू करना चाहता हूं। तो आपको आपकी जो भी सिस्टम है उससे आपको अभी तीस ट्रेड की एक साइकिल चालू करनी है।
ओके, एंड जो हमारा ट्रेड टू प्रॉफिट चैलेंज है, it is all about cycle, क्योंकि लाइफ टाइम आपको इस तरह से साइकिल ही करनी है। पहले तीस दिनों में आप मुझसे सीखोगे, डिटेल में सीखोगे। That is your first cycle, that is your first thirty day challenge. कि ट्रेड टू प्रॉफिट चैलेंज का मतलब पहले फर्स्ट लर्निंग देन अर्निंग। सीखो ही नहीं तो फिर कहाँ से आप पैसा कमाओगे। तो first thirty day challenge is to learn correctly. Correctly का मतलब क्या कि आज मार्केट में सिर्फ टेक्निक सिखाया जाता है कि यहाँ पे खरीदो वहाँ पे बेचो, साइकोलॉजी नहीं सिखाई जाती, रिस्क मैनेजमेंट नहीं सिखाई जाती, और टेक्निक के पीछे का लॉजिक जिस तरह से मैं डिटेल में समझा रहा हूँ, मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये नहीं समझाया जाता, बस बोला जाता है यहाँ पे खरीदो वहाँ पे बेचो। तो थर्टी डेज चैलेंज में पहला जो साइकिल है that is all about learning. उसके बाद आप एक्चुअल इस तरह की ट्रेडिंग की साइकिल चालू करोगे और आपका फोकस ये रहेगा कि अगले तीस दिनों में आपको प्रोसेस ड्रिवन पर्सन बनना है। प्रोसेस ड्रिवन का मतलब प्रोसेस फॉलो करने वाला बिजनेसमैन बनना है, क्योंकि जो प्रोसेस फॉलो करने वाला ट्रेडिंग बिजनेसमैन बनेगा वही रिस्क मैनेजर बनेगा, वही प्रोफेशनल ट्रेडर बनेगा। और एक बात याद रखना, कान सुन के कान खोल के लाइफ टाइम, कि जो प्रोफेशनल ट्रेडर है सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल ट्रेडर ही पैसा कमाएगा, प्रॉफिटेबल बनेगा एक दिन। जब तक आप प्रोफेशनल नहीं बनोगे तब तक प्रॉफिटेबल नहीं बन सकते। तो इसीलिए ये थर्टी डेज चैलेंज है, आपको हमेशा ये खुद को बोलना है कि अगले तीस दिनों में मैं ये इंप्रूवमेंट करूँगा और आगे बढ़ना है। That is all about thirty days challenge. Okay, so अगर आपने अभी बीस हजार रुपया कैपिटल लिया है और आप थर्टी ट्रेड करना चाहते हो तो आप क्या करोगे कि आप on any one trade, any given trade, आप दिन में एक ट्रेड दो ट्रेड कर सकते हो। You, you will risk one percent of your capital. आप आपके कैपिटल का सिर्फ एक परसेंट रिस्क करके देखोगे। इसका मतलब बीस हजार है तो आपका वन परसेंट कितना हुआ, दो सौ रुपया। आप दो सौ रुपए की रिस्क लेना चाहते हो, हम इक्विटी की बात कर रहे हैं, ऑप्शन का दिमाग में मत लाओ। आप दो सौ रुपए की रिस्क लेना चाहते हो तो जस्ट फॉर एग्जाम्पल आपने 725 पे आप बाय करना चाहते हो कोई स्टॉक और आपका 716 का आपका स्टॉप लॉस है, नौ रुपए का, नाइन रुपीज का स्टॉप लॉस है, stop loss SL nine rupees का एसएल है आपका। एक शेयर खरीदा, स्टॉप लॉस लगा, नौ रुपया जाएगा। आपके पास रिस्क करने के लिए दो सौ रुपया है, तो आप क्या करोगे, आपका क्वांटिटी हो जाएगा 200, आपकी जो रिस्क है पर trade divided by nine equal to बाईस। आप बाईस शेयर खरीदोगे, you will purchase 22 shares here. अगर स्टॉप लॉस लग भी गया तो 22 इंटू नाइन, वन नाइनटी एट रुपीज का ही नुकसान होगा। सपोज किसी आदमी का स्टॉप लॉस बीस रुपया है तो वो 200 बाय 20 ओनली 10 शेयर खरीदेगा। तो स्टॉप लॉस के हिसाब से क्वांटिटी कैलकुलेट होती है। That is called 1% formula of risk management. This is the first pillar of your trading. आपके ट्रेडिंग लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट रूल, क्योंकि अगर आप रिस्क मैनेजर नहीं बनोगे, रिस्क मैनेजमेंट नहीं करोगे, तो कितना भी बढ़िया टेक्निक यूज करो, you are going to lose the game of trading. Psychology खराब होने वाली है, आप लॉस करने वाले हो, आप प्रोफेशनल प्रॉफिटेबल ट्रेडर कभी भी नहीं बनोगे विदाउट रिस्क मैनेजमेंट। अगर ये जो मैंने आपको सिखाया, ये अब तक जो सिखाया उसके बारे में कोई भी डाउट है, इसके बारे में ही पूछो अभी, बाकी कोई रहेगा तो लास्ट में पूछो। इसके बारे में कोई डाउट है तो मुझे आप पूछ सकते हो, then we will go ahead, because we have to learn three W rule also, then we have to learn about swing system. किसी को डाउट है कोई? एनीवन? अनम्यूट करके बात कर सकते हो, चैट बॉक्स में बात कर सकते हो, बोलिए, पूछना है तो जल्दी बताइए। पूनम जी बोलिए ना। ओके, पहले से हाथ ऊपर था वो आपका, तो मुझे लगा अभी किया, सॉरी। किसी को नहीं है डाउट? अगर नहीं है तो नहीं है बोल दो, हम आगे जाएँगे। Let's go ahead. Okay okay, चलो आगे जाते। आई थिंक डाउट नहीं है किसी को, तो समझ में आ रहा है आपको क्लियरली।
Okay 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 okay, ठीक ठीक है। तो आपने ये पहले तो समझ लिया समझ लिया कि आपका अदर देन दिस थ्री जो अभी हम सीखने वाले हैं, most important is riskmanagement, that is the first pillar. अभी ये तीन पिलर के बारे में हम बात कर रहे हैं। Okay, now we have to understand a simple three W rule of equity. Three W rule of equity क्या है? जब भी हमें कोई ट्रेडिंग सिस्टम डिजाइन करनी है या इन अदर वर्ड्स अगर आपको कोई भी ट्रेड लेना है, कोई भी टेक्निक यूज करनी है, तो उसमें ये तीन चीजें मेरे हिसाब से होनी चाहिए। आपको ये तीन चीजों के जवाब मिलने चाहिए कि पहले तो विच, इसका मतलब कौन सा स्टॉक खरीदना है, वेयर, इसका मतलब कहाँ पे खरीदना है, लेवल, और व्हेन, इसका मतलब कब खरीदना है। अभी इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि जब हम कोई भी चीज, कोई भी स्टॉक खरीदते हैं तो एक ही बार खरीदते हैं। यहाँ पे मैंने खरीदा, मैंने स्टॉप लॉस लगाया, मैंने टारगेट लगाया। अभी यहाँ से लेके यहाँ तक मैं ढकेल के तो नहीं लेके जाऊँगा स्टॉक को, बाकी लोग खरीदेंगे तभी ऊपर जाएगा। तो बाकी लोग क्यों खरीदेंगे? उनको खरीदना तभी है जब उनको लग रहा है कि और ऊपर जाएगा। यहाँ पे जो लोग खरीद रहे हैं उनको लग रहा है और ऊपर जाएगा तभी खरीदेंगे। तो हमें सिर्फ एक फैक्टर पे भरोसा करके नहीं चलेगा, हमें मल्टीपल फैक्टर चाहिए। क्या-क्या फैक्टर चाहिए? हमें चाहिए एक जबरदस्त डायरेक्शनल बायस, यानी ट्रेंड, एक जबरदस्त ट्रेंड चाहिए हमें, फास्ट ट्रेंड चाहिए, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड चाहिए। एक हमें स्ट्रॉन्ग लेवल चाहिए जिसके पीछे हम स्टॉप लॉस छुपा सकते हैं, और हमें डोमिनेटिंग टेक्निक चाहिए। सो, हमें ऐसे वक्त पे, ऐसे प्राइस एक्शन पे ट्रेडिंग करनी है जहाँ पे either buyer is completely controlling the seller, ना बायर सेलर के ऊपर हावी है, या सेलर बायर के ऊपर हावी है। ऐसे मोमेंट में हमें ट्रेड करना है। अगर ये तीनों फैक्टर हमारे पास है तो हमारी प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। हमने क्या देखा था कि हम कोई भी लॉजिक यूज नहीं करते, नो लॉजिक, रैंडम ट्रेडिंग जब करें, जब हमने रैंडम ट्रेडिंग किया, थोड़ी देर पहले एक्सपेरिमेंट किया for reward to risk two to one, तो हमारे 34 विनर, तो भी मैथमेटिक्स के हिसाब से 34 विनर 66 लूजर आते हैं। अभी अगर हम ये तो हमने ऑलरेडी समझा ना कि अगर आप कोई स्ट्रॉन्ग स्टॉक पे ट्रेडिंग कर रहे हो, डेली में ऐसा स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और इसके ऊपर आप लॉन्ग ट्रेड कर रहे हो, एक बार नहीं, दो बार नहीं, सौ बार, तो ऑब्वियसली ज्यादा बार ऊपर जाएगा क्योंकि आप ट्रेंड के साथ हो। So that is the reason you want directional bias. Level क्यों चाहिए? अगर आप लेवल के पास बाय करोगे तो आपका फायदा यह है कि आपका जो स्टॉप लॉस है लेवल के पीछे छुपा सकते हो। आपके पास एक वॉल है, अगर आप यहाँ पे खरीदी करोगे स्टॉक और स्टॉक इतना दूर अगर स्टॉप लॉस रखो रखोगे तो आपका टारगेट और दूर जाएगा, और यहाँ के रखोगे तो यहाँ पे आराम से कट जाएगा, यहाँ पे कोई प्रोटेक्शन नहीं है जो लेवल का प्रोटेक्शन होता है। इसके लिए लेवल इंपॉर्टेंट है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है? प्राइस एक्शन। बायर सेलर के ऊपर कंट्रोल में है या सेलर बायर के ऊपर कंट्रोल में है? बिकॉज ट्रेडिंग हमें तभी और तभी करनी है जब बायर या सेलर एक पार्टी दूसरे के ऊपर पूरा कंट्रोल कर रही है। सिंपल क्रिकेट की भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो आपको जैसे इंडिया में बेटिंग लीगल तो नहीं है, बट सपोज करो कि आप यूके में रहते हो और बेटिंग वहाँ पे लीगल है, आपको ऑस्ट्रेलिया और केनिया का मैच है, टेस्ट मैच है, टेस्ट मैच कहाँ पे हो रहा है? ये टेस्ट मैच हो रहा है ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड में, ऑस्ट्रेलिया के होम ग्राउंड में, ओके, जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बहुत रेयरली हारता है, इंडिया ही हराता है उसको, बाकी कोई नहीं हराता है, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में केनिया ऑस्ट्रेलिया में गया टेस्ट मैच खेलने को, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया ने बनाया 750 पहले इनिंग में, केनिया 120 को ऑल आउट हो गया, केनिया को फॉलो ऑन मिला, 70 पे 6 आउट है। अभी ऑस्ट्रेलिया पे बेट लगानी है, दैट इज कॉल्ड ट्रेडिंग। समझ में आ रहा है? इसका मतलब एक पार्टी दूसरे पार्टी को कंप्लीटली कंट्रोल कर रहा है, धो रहा है, तभी हमें पहली पार्टी के साथ जाना है। वेरी सिंपल, डोमिनेशन के साथ जाना है, दैट इज कॉल्ड ट्रेडिंग।
अभी ये भी समझना है आपको साइकोलॉजी में कि जब ये आप तीनों चीज सही करोगे तभी भी कोई गारंटी नहीं होती, दुनिया में किसी चीज की गारंटी नहीं होती, तभी आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ती है, प्रोबेबिलिटी बढ़ती है। सब कुछ सही होगा तो भी कभी कभार होगा ना कि उल्टा भी होगा फांसा, that is okay. So we are dealing with the probability. और एक एग्जांपल मैं क्रिकेट का हमेशा देता हूं कि जैसे कि आप सीजन बॉल पे बैटिंग कर रहे हैं तो एज अ गुड बैट्समैन आपको क्या करना है, आपको सही गेंद, विच विच पार्ट का मतलब सही गेंद पे बाउंड्री की कोशिश करनी है, half volley full toss. Where का मतलब बैट जो होती है बैट के बीच में बॉल लगना चाहिए और फील्डर के बीच में से जाना चाहिए, तो प्लेसमेंट बढ़िया चाहिए। और वेन का मतलब टाइमिंग अच्छा चाहिए सिक्स मारने के लिए, सही है, तीनों चीजें अच्छी चाहिए। बट ये तीनों चीजें करने के बावजूद दस में से एक बार कभी कोई जॉन्टी रोड्स या रविंद्र जडेजा कैच पकड़ ही लेगा एक दो बार, बाकी छह सात बार बाउंड्री जाएगी, दैट इज trading. ओके, तो हम ये तीनों चीजें हमारे ट्रेडिंग में चाहते हैं, तो अभी एक एक करके यूज करेंगे। पहले तो हमें, जैसे मैंने बोला आपको कि डायरेक्शनल बायस चाहिए, इसके लिए हम क्या करेंगे कि दो टाइम फ्रेम यूज करेंगे, वन डे और वन आवर। और हम यहां पे सिलेक्शन करेंगे, हम ऐसा स्टॉक सिलेक्ट करेंगे जो जबरदस्त स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में है डेली में। ऐसे ही स्टॉक में हम आवरली में लॉन्ग ट्रेड करने का सोच सकते हैं। हाँ, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, इसके लिए ट्रेड नहीं लेना है, this is just one of the factors. अभी लेवल बाकी है, प्राइस एक्शन बाकी है। Now we are going to learn about this first, okay, which part, directional bias. अभी कैसे है कि हर एक इंसान अलग है, ठीक है। किशोर जी बोलेंगे ये स्ट्रांग है, सरबन जी बोलेंगे ये स्ट्रांग है, रेजा जी बोलेंगे ये स्ट्रांग है, राकेश जी बोलेंगे ये स्ट्रांग है, मैं बोलूंगा ये स्ट्रांग है। हर एक की स्ट्रांग की डेफिनेशन अलग है, हर एक पर्सन की। हमें कुछ तो फिक्स रूल चाहिए ना कि ये स्ट्रांग है क्या नहीं है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं moving average. Moving average use करेंगे आप। अभी मूविंग एवरेज क्या होता है पहले आप समझ लो। एमए बोलते हैं, एमए और ईएमए भी बताऊंगा मैं आपको। एमए ईएमए ज्यादा फर्क नहीं होता है।
एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और मूविंग एवरेज। आपको एवरेज तो पता है ना स्कूल में, जैसे कि जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने आपको कैंडल कल सिखाया ऑलरेडी, क्यों एक प्राइस कैंडल 50 पे बंद हुआ, ठीक है, अगला प्राइस कैंडल 60 में बंद हुआ और उसके अगला प्राइस कैंडल डायरेक्टली 100 पे बंद हुआ। तो अभी इसका एवरेज कैसे निकालोगे? 50 का एवरेज होता है 50, 50 और 60 का दोनों का एवरेज हो जाए 55, और 50 60 और 100, सो उसका एवरेज हो जाएगा 210 डिवाइड बाय 3 70। तो अगर आप ये जो एवरेज है उसको जोड़ने वाली अगर लाइन निकालोगे, that is called moving average. इस लाइन को बोलेंगे मूविंग एवरेज, ठीक है। हमें नहीं निकालना है, हमें सिर्फ समझना है कि एवरेज क्या होती है, मूविंग एवरेज क्या होती है। तो अगर मूविंग एवरेज ऊपर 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 जा रहा है, इसका मतलब स्टॉक बढ़ रहा है। मूविंग एवरेज नीचे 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 जा रहा है, तो जैसे कि अभी इसके बाद के कैंडल पे बहुत भारी गिरावट आ गई, कुछ न्यूज आ गई और मार्केट डायरेक्टली 30 पे गिर गया। अभी चारों का टोटल क्या हो गया? चारों का टोटल हो गया 180, सॉरी चारों का टोटल हो गया 240। सो एवरेज वापस नीचे आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा। तो अभी क्या हुआ, प्राइस नीचे आई, इसके लिए मूविंग एवरेज नीचे आया, चारों का एवरेज है 60। तो this is called moving average. Exponential moving average में क्या होता है, आपकी जो लेटेस्ट कैंडल है ना उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस है सबसे, उससे थोड़ा कम इंपॉर्टेंस इसको है, उससे थोड़ा कम इसको है, उससे थोड़ा कम इसको है। आपको जनरली छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हुए EMA use करना पड़ता है, बड़े टाइम फ्रेम में लोग MA use करते हैं। छोटे टाइम फ्रेम में भी EMA, MA दोनों यूज कर सकते हो, but I will prefer EMA, okay, छोटे टाइम फ्रेम में, क्योंकि लेटेस्ट क्यों, उसका भी रीजन है, आपको ये इंटरनेट पे कोई नहीं बताएगा। छोटे टाइम फ्रेम पे EMA क्यों यूज करते हैं, बड़े टाइम फ्रेम पे MA use क्यों करते हैं। बड़े टाइम फ्रेम पे आपको कोई ट्रेड नहीं करना है, एनालिसिस करना है ज्यादा करके, इसके लिए मूविंग एवरेज चलेगा। छोटे टाइम फ्रेम पे आप ट्रेड ले रहे हो तो अभी के अभी एंट्री ले रहे हो, तो अभी का ये पर्टिकुलर आज का कैंडल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मोमेंट का अभी का 5 मिनट का कैंडल लाइव इंपॉर्टेंट है, टुडे इज मोर इंपॉर्टेंट। अभी का 5 मिनट का 10 मिनट का जो भी टाइम फ्रेम है आपका वो ज्यादा है, इसके लिए इसको ज्यादा वेटेज है ना EMA में, इसके लिए ये यूज करते, EMA use करते, not MA. So I will recommend you to use EMA. Now एक सिंपल कंसेप्ट है कि जैसे मैंने बोला कि डेली में कोई स्टॉक है जो 20 ईएमए और 10 ईएमए के ऊपर है और ये भाग रहा है इस तरह से, इस तरह से ये स्टॉक भाग रहा है। आपको दिखा देता हूं एक बार, वापस यहां पे आते हैं तो क्लियर हो जाएगा। देखो ये रेड कलर जो है ये 20 ईएमए है। ये कैसे लगाया वो भी दिखाता हूं। यहां पे जाना है इंडिकेटर में, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, एक को आपको 10 करना है, थोड़ा बड़ा करना है, दूसरे को आपको 20 करना है, इसको भी थोड़ा बड़ा करना है। ठीक है, चलो क्लियर है। तो अभी ये 20 ईएमए है, ये 10 ईएमए है और ये आपका प्राइस है। डेली कैंडल में आप डेली टाइम फ्रेम में हो। इसका मतलब क्या हुआ? सिंपल मतलब है, पिछले 20 दिनों का एवरेज ये है, पिछले 20 दिनों का, पिछले 20 कैंडल का एवरेज ये है, पिछले 10 कैंडल का एवरेज ये है, पिछले 20 दिनों का एवरेज 6377 है, पिछले 10 दिनों का एवरेज 6540 है। तो ऑब्वियसली पिछले 10 दिनों में और ज्यादा प्राइस बढ़ी है और अभी उससे भी बढ़ी है। तो वेरी सिंपल कि अगर 20 ईएमए के ऊपर 10 ईएमए है, उसके ऊपर अगर प्राइस है, तो इसका मतलब पिछले 20 दिनों में, सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं, पिछले 20 दिनों में जिस रफ्तार से ये प्राइस बढ़ी है इस स्टॉक में, उससे भी जबरदस्त रफ्तार से पिछले 10 दिनों में बढ़ी है और उससे भी बढ़िया अभी है। तो ऑब्वियसली ये स्ट्रांग हुआ कि नहीं हुआ? जबरदस्त स्ट्रांग हुआ। स्ट्रांग के ऊपर है, सुपर स्ट्रांग के भी ऊपर है, तो जबरदस्त स्ट्रांग में स्ट्रांग स्टॉक है। ऐसे वाले स्टॉक्स हमें चाहिए। वी वांट स्टॉक्स जो 20 और 10 ईएमए के ऊपर हो, ऐसे वाले स्टॉक्स हमें चाहिए। ओके, ऐसे वाला नहीं, ये तो थोड़ा फ्लैट है, देखो ये थोड़ा सा फ्लैट है, ये नहीं चाहिए। We want something very strong, इस तरह का, देखो उड़ रहा है ये रैंचो, मैं बोलता हूं ना वो थ्री इडियट का रैंचो। ओके, उड़ती पतंग सा था वो, बहती हवा सा था वो, ऐसा वाला रैंचो स्टॉक चाहिए। ओके, क्योंकि उसमें बाइंग इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है, प्रोबेबिलिटी हाई है। That what, that is your first, पहली चीज। अभी ये कैसे सिलेक्ट करोगे उसके लिए मैं आपको एक स्कैनर दे रहा हूं।
अभी ये स्कैनर में चेंजेस होते हैं, इंप्रूवमेंट होते हैं, वो सब आपको थर्टी डे चैलेंज में मिलेगा, ग्रुप्स में मिलेगा। अभी आपको एक मैं बेसिक स्कैनर दे रहा हूँ, उसका इम्प्रूव्ड वर्जन आपको बाद में मिलेगा। वही दिखा रहा हूँ मैं सुशांत जी, सुकांत जी। ये जो स्कैनर है ना सुकांत जी, इसको क्लिक करना है। मैंने अभी चैट बॉक्स में ये स्कैनर दिया है, आपने अगर जूम अपडेट नहीं किया है तो आपको नहीं आएगा। मैं चैट बॉक्स में प्रवीण जी या दीपाली जी चैट बॉक्स में डाल देंगे फोकस के और जुलाई के बूट कैंप के, ठीक है ना, व्हाट्सएप पे, क्योंकि जूम अपडेट नहीं है तो आपको लिंक नहीं दिखती है, वो एक इश्यू है। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सारे स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स ओपन हो जाएँगे। ये सारे नाम है उन स्टॉक्स के जो स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। अपोलो टायर है, केपीआईटी है, पतंजलि है, परसिस्टेंट है, ट्रेंट है। तो आप इसमें ऐड कर सकते हो, आपकी लिस्ट में ऐड कर सकते हो। Trent, Patanjali, Apollo tyre and so on. Add करने के बाद आप चेक कर देखो, अपोलो टायर है स्ट्रांग, जबरदस्त है, पतंजलि भी स्ट्रांग है, ट्रेंट भी स्ट्रांग है। तो वो लिस्ट में से नाम लिए मैंने और यहाँ पे डाल दिए, और फिर चेक करूँगा डेली में कि मुझे इस तरह का दिखना चाहिए, कि इस तरह का मुझे स्ट्रक्चर दिखना चाहिए कि रेड ऊपर दिख रहा है, रेड ऊपर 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 जा रहा है लाइन, उसके ऊपर ब्लू भी ऊपर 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 जा रहा है, माउंटेन की तरह। फ्लैट नहीं चाहिए मुझे। जैसे रिलायंस में आप देखो तो फ्लैट था तो मैंने उसको निकाल दिया। आपने रिलायंस में देखा रहेगा, रिलायंस में नहीं, एसबीआई में, शायद एसबीआई में, एसबीआई में आपने देखा होगा तो फ्लैट था, इसके लिए मैंने निकाल दिया। देखो ये फ्लैट था, ऐसा नहीं चाहिए हमें, ऊपर देखने वाला चाहिए, ऊपर देखता हुआ चाहिए, ऐसा ऐसा स्ट्रांग स्ट्रांग अपट्रेंड में चाहिए, ठीक है, ऐसे स्ट्रांग अपट्रेंड वाला स्टॉक चाहिए। तो ट्वेंटी एम ए के ऊपर टेन है, टेन के ऊपर प्राइस है, इसका मतलब स्ट्रांग है बहुत। तो ऐसे वाले स्टॉक्स हम पहले सिलेक्ट करेंगे। We will select, first step है कि ऐसे वाले स्ट्रॉन्ग स्टॉक की लिस्ट बनाएँगे, जैसे आपके सामने मैंने बताया, बनाया। That is your which part. इसका मतलब ऐसे स्टॉक में हम ट्रेड करेंगे जो स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग है। क्लियर है यहाँ तक? किसी को डाउट है विच पार्ट में?
ये स्क्रीनर कैसे देख सकते हैं? नहीं, मैंने डाला ना आपको स्क्रीनर, स्क्रीनर मैंने चैट बॉक्स में डाला ना, और आपके ग्रुप में भी आ जाएगा। आपको बस क्लिक करना है, आपको क्लिक करना है तो आपके मोबाइल में या लैपटॉप में या टैब में ये खुलेगा। लेटेस्ट उस दिन का, पूनम जी उस दिन का जो लेटेस्ट स्टॉक्स है स्ट्रॉन्ग, परिडा जी, पूनम जी और जो भी जितने भी नए लोग हैं, उस दिन का लेटेस्ट दिखेगा आपको। वो स्टॉक्स को इंद्र, जैसे अभी इंद्रप्रस्थ गैस, ठीक है, आईजीएल है, आईजीएल है, पेट्रोनेट है, एफएसीटी है, तो यहाँ पे एक एक नाम लेके डाल देना है और चेक करना है। अगर अच्छा है तो रखना है, नहीं तो निकाल देना है। जैसे आपके सामने ऐड कर रहा हूं मैं सारे नाम। जो भी दिन पूनम जी, जो भी दिन आप क्लिक करोगे ना, वो दिन, वो दिन का लेटेस्ट आएगा आपको। जो दिन आप क्लिक करोगे यहाँ पे, उस दिन का लेटेस्ट आएगा। क्लियर है? अगर कोई डाउट है तो अनम्यूट करके पूछ लो, और किसी को भी कुछ पूछना है तो अनम्यूट करके पूछ लो।
सर कहाँ में जाके करना है?
इवनिंग
सबको बोलिए।
सर।
इवनिंग सर।
हाँ बोलिए परिडा जी बोलिए।
सर ये लिंक भेज दीजिएगा। बाकी एक आज सर वीडियो भेजे थे कि तीन साल का सजा होगा, इतना होगा, वो क्या चीज था सर, वो पूछना था।
फॉरेक्स, फॉरेक्स में लोग ट्रेड करते हैं ना, वो ऐप के ऐप यूज करते हैं, फॉरेन का ऐप, तो नहीं नहीं करना है वो।
ओके। बिट बिटकॉइन। अच्छा ओके ठीक।
फॉरेक्स का फेमा का रूल है इंडियन गवर्नमेंट का, आप फॉरेक्स में ट्रेडिंग नहीं कर सकते, फॉरेक्स में ट्रेडिंग नहीं।
Okay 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 sir, okay okay complete, thank you.
India की करेंसी में कर सकते हैं। इंडिया की करेंसी में आपको चार पांच करेंसी परमिटेड है, जो इंडिया जापानीज येन है, इंडिया यूएसडी है, इंडिया चार तीन चार करेंसी परमिटेड है, और वो भी सेबी रजिस्टर्ड, जैसे एंजल है, जीरोधा है, अपस्टॉक है। ये जो बाहर के फॉरेन के ऐप आते हैं ना, जिसके ऐड भी आते हैं टीवी पे बिंदास,
हम्म हम्म हम्म।
उन पे एक्शन तो कुछ होती नहीं है, बड़े लोग हैं, पर एक्शन छोटे लोगों पे ही होती है।
सर सर एक ऐप है स्वस्तिक का।
ठीक है कि नहीं? नहीं नहीं, फॉरेन का अगर कोई जैसे क्रिप्टो ट्रेडिंग है या कुछ बिटकॉइन ट्रेडिंग है या कुछ ऐसी जो चीजें हैं ना, उनसे संभल के रहना, क्योंकि क्या है वो लोग बिंदास ऐड कर रहे हैं, उनको तो कोई सजा नहीं दे रहा है, बट छोटे लोग हैं उनको परेशानी हो करते हैं, ठीक है ना, संभल के रहना बाकी।
या okay. Okay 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 sir, okay okay okay, thank you.
Yes sir, thank you so much.
एनी एक क्वेश्चन, बाकी कोई क्वेश्चन है या आगे जाए? ये पार्ट समझा, विच पार्ट? तो पहले तो आपको स्ट्रॉन्ग स्टॉक सिलेक्ट करना है। यस पूनम, व्हाट्सएप पे कोई ना कोई भेज देगा, आ, कोई ना कोई व्हाट्सएप पे ये स्कैनर भेज देगा, क्योंकि मैं अभी यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो मैं नहीं कर पा रहा हूँ, बट जो भी यहाँ पे टीम में से अगर कोई है तो वो व्हाट्सएप पे स्कैनर भेज देगा।
सर ये सिलेक्शन स्ट्रॉन्ग सिलेक्शन कहाँ पड़ेगा? हेलो।
प्रवीण जी, दीपाली जी या कोई और रहेगा तो व्हाट्सएप पे, या कोई भी स्टूडेंट रहेगा, जैसे अभी यहाँ पे पूरव जी है तो ये टेन ट्वेंटी का जो स्कैनर यहाँ पे दिख रहा है कॉपी करके आप भेज देना। चलो मैंने भेज दिया, चलो
हेलो।
हेलो सर।
मैंने भेज दिया, चलो आगे चलते।
मेरी आवाज आ रही है सर?
हाँ सर
हेलो।
आ रही है, आ रही है सुदर्शन जी।
जी। अ, सर मैं बोल रहा चाह रहा हूँ कि अ, जो आप स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कि टेन या ट्वेंटी ये मतलब जो ऊपर हो रहा है, लेकिन अ, आपने जो लिंक डाला है ना चार्ट लिंक का, जो इधर है daily M A close twenty and daily M A close fifty, तो मैं इधर ये फिफ्टी के टच करके मैं ये ट्वेंटी कर सकता हूँ ना?
चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाइड जो स्कैनर है आपको लायन में मिलेगा या आपको थर्टी डे चैलेंज में मिलेगा। ये एक जनरल है जिसमें आपको फिफ्टी के ऊपर ट्वेंटी, ट्वेंटी के ऊपर टेन ये लिस्ट मिल रही है।
जी।
तो ये मैंने इसलिए बनाया था कि लोगों को प्रैक्टिस हो जाए।
अच्छा।
सी हर एक चीज आपको ऑटोमेटिकली मिलेगी ना तो हमारी जो आँखें हैं ना वो रेडी नहीं होगी। ट्रेडिंग में क्या समझना है कि ट्रेडिंग में हमारी जो आँखें हैं वो स्कैनर है, हमारा जो ब्रेन है कंप्यूटर है, और हमारी उंगलियाँ प्रिंटर है, ठीक है ना।
अच्छा। जी। जी। जी जी।
तो ये परफेक्ट कॉम्बिनेशन जब बैठेगा ना, कोऑर्डिनेशन आईज का, दिमाग का और हाथों का, तभी बढ़िया ट्रेडिंग होगी। तो उसकी प्रैक्टिस हो जाए, इसके लिए मैंने एक ये बनाया जिसमें आपको बहुत सारे स्टॉक आते हैं।
जी।
और जब आप ये स्टॉक ऐसे जैसे मैं आपके सामने कर रहा था वैसे आप स्टॉक डाल के डाल के उसमें से बढ़िया बढ़िया सिलेक्ट करने लगते हो ना, रोज करने लगते हो, तो आपकी आँखें रेडी हो जाती है।
जी।
उसके लिए मैंने वो स्कैनर बनाया था। अभी तो मैंने आपको आगे जाके मैं दे दूँगा जिसमें ओनली टेन और ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है।
जी। जी सर। जी सर।
यस, आप भी कर सकते हो राजेंद्र जी।
ठीक है सर।
Sir good evening.
Yes sir.
एक क्वेश्चन था मेरा सर, जैसे कि मान लीजिए कोई स्टॉक हम परचेज करते हैं कैश में और वो टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट चला जाता है ऊपर, तो हम ओवरनाइट उसमें कैसे स्टॉप लॉस लगाएँ कि वो अगर उसके नीचे जाता है तो हम अ, उसको सेल कर जाएँ?
जीटीटी ऑर्डर होती है सर, मैं लास्ट में दिखा दूँगा। एक्चुअली आज के मैंने टॉपिक का पार्ट नहीं, मैंने आपने पूछा तो मैं आपको दिखा दूं।
जीटीटी सर क्या होता है जीटीटी में मान लीजिए आपका प्राइस अगर उस जो प्राइस आपने सेलिंग पर लगाया है या जो स्टॉप लॉस आपने लगाया है अगर उसके नीचे खुलता है तो वो जीटीटी ट्रिगर नहीं होता है।
नहीं होता है, नहीं होता, कुछ नहीं कर सकते फिर, वो मैन्युअली काटना पड़ेगा sir.
तो उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते।
You are right,
Okay sir.
you are right. Okay, so now बोलिए तरह जी, बोलिए
Hello sir. सर ये स्टॉक सिलेक्शन, स्टॉक सिलेक्शन कहाँ है?
नैकुम जी,
ये स्टॉक सिलेक्शन मतलब, हाँ सर, ये स्टॉक सिलेक्शन कहाँ से प- ये क- करना पड़ता है, कहाँ पर जाकर करना पड़ता है इसमें?
नैकुम जी बोलिए ना, कहाँ पे जाके, यानी नहीं समझा मैं।
स्टॉक सिलेक्शन जो जो ये अभी जो आपने ये किया था ना, ये सिलेक्शन किया था, कौन सा कंपनी ये ये अपोलो में जाना है ना, और कुछ कुछ बता रहा था, वो कहाँ पे जाके सेलेक्ट करना?
हाँ ओके, पहले तो दिलीप जी ने एक सवाल पूछा था कि दिलीप जी दूसरे दिन, जैसे अभी मंडे को मार्केट चालू होगा ना दिलीप जी, तो मंडे को नौ बजे से पहले कभी भी कर सकता हूँ सिलेक्शन, करेक्ट है दिलीप जी? मंडे को सुबह नौ से कभी भी, आज अभी भी कर सकता हूँ, कल भी कर सकता हूँ, संडे को कर सकता हूँ, या मंडे नौ से पहले कभी भी कर सकता हूँ। तो मार्केट चालू होने से पहले कर सकता हूँ दिलीप जी। ओके, अभी न- नैकुम जी आपका जो सवाल है, आपको जो लिस्ट लिंक दिया है ना, उस पर जब क्लिक करोगे आपको लिस्ट आएगा। लिस्ट में से आपको अलग अलग स्टॉक्स उठा के आपकी कुछ ना कुछ आप चार्टिंग टूल यूज करोगे ना, आप ट्रेडिंग व्यू यूज करोगे, इन्वेस्टिंग यूज करोगे, जीरोधा यूज करोगे, कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर यूज करते होंगे ना ट्रेडिंग करने के लिए, उसके अंदर वॉच लिस्ट बनाने की फैसिलिटी होती है।
हम्म। अच्छा
आप कौन सा यूज करते हो ब्रोकर?
सर, ये एंजल का उस दिन किया था, आप डाउनलोड किया और रजिस्टर भी किया था, उसमें मेरा आधार कार्ड और पैन कार्ड में मैच नहीं है, इसलिए हम नहीं कर पा रहे हैं। अभी जस्ट क्लास बैठ रहा है।
Okay okay okay,
कुछ सोल्यूशन है सर इसमें?
आपको मैंने बोला भी था ना, ऑफिस के नंबर पे, मेरे ऑफिस के नंबर पे आपको कॉल करेंगे तो वहां पे इंजीनियर्स है, वो आपको हेल्प कर देंगे। आपको अभी भी कोई नंबर दे देता हूँ मेरे ऑफिस का।
हाँ सर। हाँ नंबर दे सर, मैं नंबर नोट करो बताइएगा।
ओके, तो वहां पे आप एक बार कल कॉल कर देना, कोई ना कोई हेल्प करेगा, ठीक है।
हाँ सर।
चलो, ये ऑफिस का नंबर दे देता हूँ, तो वहां पे इंजीनियर आपको कोई नहीं फ्री में कॉल हेल्प करेंगे। चलो आगे जाते हैं अभी थोड़ा सा, ठीक है, ओके।
ठीक है। ठीक है सर।
ओके, सो नाउ आपको समझा, पहली चीज समझिए आपको कि सिलेक्शन कैसे करना है। एक आपको स्ट्रॉन्ग सिलेक्शन करना है, first thing. Now second one is level. ये आपका सिलेक्शन का पार्ट हो गया। Second one is strong level. तो अभी लेवल कैसे समझनी है, तो आपको बहुत सिंपल रखना है। लेवल क्या-क्या टाइप के होते हैं, तीन टाइप के लेवल होते हैं। एक तो हॉरिजॉन्टल लेवल होता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस जिसको बोलते हैं, एक ट्रेंड लाइन होता है, और एक एम ए ई एम ए जो होता है ना, वो खुद भी कभी-कभी सपोर्ट रेजिस्टेंस बनता है, यानी एम ए ई एम ए को टच करके मार्केट ऊपर चला जाता है। पर अभी हम सिंपल रखते हैं ये सिस्टम के लिए कि सपोर्ट रेजिस्टेंस। तो व्हाट इज सपोर्ट रेजिस्टेंस, बहुत सिंपल कंसेप्ट है, आप में से 99% लोगों को 2 मिनट में समझेगा कि अभी मैं थर्ड फ्लोर पे बैठा हूं इस वक्त, ठीक है, मेरे घर में ये थर्ड फ्लोर है, तो मेरे पाँव के नीचे जो जमीन है वो मेरा सपोर्ट है, और मेरे सर के ऊपर जो फोर्थ फ्लोर का जो, ये फोर्थ फ्लोर है ना, यहाँ पे फोर्थ फ्लोर का जो ग्राउंड है, जो जमीन है, वो मेरा रेजिस्टेंस है। मैं जंप मारूँगा तो मेरा सर यहाँ पे अटकेगा और नीचे नहीं जा सकता डायरेक्ट में, ठीक है ना। तो ये मेरा सपोर्ट हो गया, रेजिस्टेंस हो गया। अभी मैं अगर सेकंड फ्लोर पे चला गया तो ये जो मेरा सपोर्ट था वो अभी रेजिस्टेंस बन जाएगा ऑब्वियसली, और नीचे सपोर्ट आ जाएगा। अगर मैं ऊपर जाके बैठा तो ये जो मेरा रेजिस्टेंस था अभी सपोर्ट हो जाएगा। दैट्स सिंपल थिंग। तो बेसिकली अगर आप चार्ट की बात कर रहे हो, अगर आप चार्ट की बात कर रहे हो तो जो जहाँ पे प्राइस नीचे नहीं जा पा रही है, जैसे यहाँ पे पाई प्राइस नीचे नहीं जा पाई, यहाँ से ऊपर आई, तो ये आपका हो गया सपोर्ट। और जहाँ पे प्राइस ऊपर जाने से अटक रही है, ये अभी हो गया आपका रेजिस्टेंस। सिंपल, कोई भी चार्ट हो, प्राइस अगर ऊपर नहीं जा पा रही है तो वो हो गया रेजिस्टेंस, नीचे नहीं जा पा रही है तो वो हो गया सपोर्ट। तो अभी यहाँ पे आप काफी अलग-अलग सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हो। तो आपके दिमाग में आता है कि सर मैं इसको मानूं, मैं इसको रेजिस्टेंस मानूं, या मैं इसको मानूं, या इसको सपोर्ट मानूं, या इसको मानूं, ये दिमाग में आते रहता है। तो अभी जब हम सिस्टम सीखने वाले स्विंग की, तो उसको बहुत सिंपल रखना है। Keep it very simple, keep it very simple. आपको ये समझना है कि अभी जब हम ये स्विंग की सिस्टम जब सीख रहे तो हमने पहले डेली में स्ट्रॉन्ग स्टॉक सिलेक्ट किया। ट्वेंटी ईएमए है, उसके ऊपर टेन ईएमए है, उसके ऊपर प्राइस दौड़ रही है।
ओके, और हमारा जो लेवल होगा ना, वो लेवल होगा पिछले वीक का हाई, लास्ट वीक का हाई, लास्ट वीकली कैंडल का हाई। ओके, ये हो गई हमारी लेवल। तो हमारा एक सिलेक्शन हो गया, विच हो गया एंड वेयर हो गया। अभी हो गया पार्ट व्हेन। तो व्हेन समझने के लिए आपको बेसिक प्राइस एक्शन समझनी है। तो बेसिक प्राइस एक्शन क्या होती है? बहुत सिंपल है। अगर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस समझ गया है तो ये सपोज रेजिस्टेंस है, और अगर मार्केट ने इसके ऊपर क्लोज किया तो इसको बोलते हैं ब्रेकआउट। क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं ब्रेकआउट। ब्रेक किया ना ये लेवल को, ऊपर गया तो ब्रेकआउट। और अगर मार्केट ऊपर से नीचे आया और यहां से रिवर्स हुआ तो उसको बोलते हैं रिवर्सल। तो आपको ब्रेकआउट या रिवर्सल पे ट्रेड करना है। अगर यहाँ पे मार्केट लास्ट का वीकली का हाई है, ब्रेक करता है आवरली में, तो आपको ट्रेड करना है, या तो फिर यहाँ पे ऊपर आके नीचे से रिवर्सल कर दे तो ट्रेड करना है। तो मैं आपको बहुत सिंपल में अभी ये सिस्टम पूरी समझा रहा हूँ। स्विंग की सिस्टम है, आप दो टाइम फ्रेम यूज कर रहे हो, डेली में सिलेक्शन कर रहे हो और वन आवर में आप ट्रेड लेना चाहते हो। इसको आपको सिग्नल टाइम फ्रेम कहना है, इसको आपको पेरेंट टाइम फ्रेम कहना है, जहां पे सिलेक्शन करते हो। और आपकी लेवल क्या है? आपकी लेवल है लास्ट वीक का हाई। तो it's a very simple system but very effective है, अच्छी सिस्टम है, सिंपल है। टेन ई एम ए और ये ट्वेंटी ई एम ए, ये ट्वेंटी ई एम ए है आपका डेली में, ये टेन ई एम ए है आपका डेली में। आपने ऑलरेडी सिलेक्शन तो कर लिया, सिलेक्शन तो आपने ऑलरेडी कर लिया। अभी आपको क्या करना है, लास्ट वीक का हाई नोट करना है, लास्ट वीक का हाई, और आवरली कैंडल में ट्रेडिंग करनी है। इसका मतलब आप स्विंग ट्रेडर हो, इसका मतलब सवा नौ बजे देखोगे मार्केट, फिर सवा दस बजे देखोगे मार्केट, फिर सवा ग्यारह बजे देखोगे मार्केट, फिर सवा बारह बजे देखोगे। और अगर आप ये देख रहे हो कि आपका आवरली कैंडल ने ये लेवल ब्रेक कर दिया, क्लोज हो गया कैंडल, रुक गया, एक घंटा कंप्लीट हो गया, कभी भी हो, तो आप यहाँ पे बाय करोगे। एक सिंपल चीज बता रहा हूं, डिटेल में आप सीखोगे बाद में बूट कैंप, बहुत सिंपल। यहाँ पे बाय करोगे, ये कैंडल का जो लो रहेगा वहां पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा, और ये जो डिस्टेंस है जैसे बीस रुपया है तो यहां से ऊपर चालीस रुपया आपका टारगेट रहेगा।
बहुत सिंपल। तो मैं आपको अभी चार्ट पे लेके जाता हूं समझने के लिए, बहुत शॉर्ट में, बहुत सिंपल तरीके से। पहले तो ये देख लेते हैं अभी इन्फो एज है नौकरी डॉट कॉम, ठीक है, क्या ये ट्रेंडिंग है? यस, एब्सोल्युटली ट्रेंडिंग है। टेन ट्वेंटी के ऊपर है, ट्रेंडिंग है। पहला कंडीशन मीट हो गया, ट्वेंटी के ऊपर टेन है, टेन के ऊपर प्राइस था, पहला कंडीशन मीट हो गया। ये लास्ट वीक का देख रहे हैं हम लोग, यानी अभी ये जो वीक का ट्रेड था वही देख रहे हैं, ऑब्वियसली मार्केट खत्म हो गया। लास्ट वीक का हाई क्या था? लास्ट वीक यानी कौन सा? अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। अठारह से चौबीस का हाई ये था, ये वीक का हाई ये था, अठारह से चौबीस का। यहाँ पे जो दिख रहा है ये कैंडल का हाई, ये आपने लॉक कर दिया। और जब भी उसके बाद जब भी आपको यहाँ पे मंडे को मार्केट चालू हुआ, ओके, इक्कीस तारीख जो भी है, यहाँ पे सॉरी चौबीस तारीख, तो चौबीस तारीख को मार्केट चालू हुआ, यहाँ पे मार्केट इसके ऊपर क्लोज भी हुआ है। यहाँ पे जब मार्केट क्लोज हुआ, आपने यहाँ पे एंट्री लिया, this is your entry and this is your stop loss नीचे। अभी स्टॉप लॉस इतना दूर नहीं रखना है, उसके अंदर भाई कई पैरामीटर होते हैं और भी स्टाइल्स है कि स्टॉप लॉस आप किस तरह से नजदीक रख सकते हो, टारगेट यहाँ, यहाँ पे एंट्री लेने के बदले में और क्या देखना है, ये सारा चीज आप डिटेल में सीखोगे ना, बूट कैंप्स में और थर्टी डे चैलेंज में डिटेल में सिस्टम सीखोगे। अभी मैं आपको बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, एक सिंपल सिस्टम का आइडिया दे रहा हूँ कि यहाँ पे आपने एंट्री लिया, ब्रेकआउट के बाद स्टॉप लॉस लगाया और आपका टारगेट होगा इन जनरल दो टाइम्स। अगेन मैं क्लियर करता हूं कि मैं आपको बस एक एडुकेट कर रहा हूं, एक कंसेप्ट बता रहा हूं। आपको कभी भी ट्रेडिंग करनी है तो आपको खुद के रिस्क के ऊपर करनी है, किसी सलाह, किसी सलाहकार से सलाह लेके फिर आपको अगर करना है डेमो पे ट्रेडिंग करके खुद के रिस्क के ऊपर करना है। मैं I am just telling you the system किस तरह से होती है। तो आपने सपोज यहाँ पे एंट्री लिया, इसके नीचे आपका स्टॉप लॉस हो गया और ऊपर आपका टारगेट हो गया। That is your trading, very simple. No, इसमें बहुत सारे फैक्टर होते हैं कि कितना डिस्टेंस होगा तो लेना है, नहीं तो छोड़ देना है, ये बहुत कुछ फैक्टर होते हैं which we will learn, but this is a very simple example, elementary example of a swing trade. कोई डाउट है इसके अंदर? I will show more examples, मैं आपको और दो तीन एग्जाम्पल दिखाऊंगा, बट किसी को डाउट है इसके अंदर तो आप पूछ सकते हो।
Direct entry, direct entry नहीं समझा मुझे कुछ। ब्रेकआउट होने के बाद आप एंट्री लोगे, जैसे कैंडल क्लोज होगा पूनम जी, जब कैंडल क्लोज होगा, और एक एग्जांपल दिखाता हूँ, जब कैंडल क्लोज होगा उसके बाद ही आप एंट्री लोगे, उससे पहले नहीं लोगे। कैंडल के क्लोजिंग पे एंट्री होगा आपका। ओके, जैसे कि अभी यहाँ पे इंडिया सीमेंट में ये लास्ट वीक का हाई था इंडिया सीमेंट में, तो यहाँ पे आपका ब्रेकआउट हो गया, आपने यहाँ पे एंट्री लिया, आपने यहाँ पे एंट्री लिया, आपका ये स्टॉप लॉस है नीचे, और आपका जो टारगेट है वो दो गुना टारगेट है, two times, two times your target, इसके दो गुना आपका टारगेट है। क्लियर है? कोई डाउट है? एसएल इज, अब जो ब्रेकआउट कैंडल है उसकी बिलो एसएल होगा ना, ब्रेकआउट कैंडल जो होती है उसके बिलो एसएल होगा। अभी यहाँ पे ये भी समझो रिस्क मैनेजमेंट कैसे करेंगे। आपका कैपिटल है बीस हजार, ठीक है, आपका बीस हजार कैपिटल है सपोज, तो आप रिस्क कितना लोगे? दो सौ रुपीज की रिस्क लेना चाहते हो। आपका एंट्री क्या है? Two fifty nine point four, और आपका स्टॉप लॉस है सपोज 228 पॉइंट, ओके, आप आवरली में हो ना, 229 पॉइंट तीस रुपए का स्टॉप लॉस है लगभग थर्टी रुपीज का। तो you will buy six stocks as per one percent rule. अभी इतना बड़ा स्टॉप लॉस होने के बाद लेना है नहीं लेना है वो अलग चीज है, वो आप सीखोगे संडे बूट कैंप में, बट मैं आपको सिर्फ कैलकुलेशन बता रहा हूँ कि यहाँ पे कैलकुलेशन के हिसाब से छह स्टॉक आते हैं। कोई डाउट रहेगा तो you can ask. I will show one more simple example. Stop loss भी लगेंगे, ऐसे ऐसे मत समझना कि सिर्फ टारगेट लगेंगे। स्टॉप लॉस विल, ये लास्ट वीक का हाई था, यहाँ पे आपका एंट्री हुआ, this is your entry breakout के बाद, this is your stop loss, okay, and this is your दो गुना टारगेट।
यहाँ पे टारगेट बड़ा मिला आपको, दो गुना तो इमीडिएटली कवर हुआ। ये आपका दो गुना टारगेट इमीडिएटली हुआ, वही दिन हो गया टारगेट। कभी कभी ऐसे भी होता है। अभी यहाँ पे आप क्या करोगे, आपका आठ रुपए का स्टॉप लॉस है, पांच सौ नौ और पांच सौ एक, eight rupees stop loss. Okay, आपका कैपिटल अगेन बीस हजार, तो क्वांटिटी कितनी होगी, दो सौ, बीस हजार कैपिटल है ना, दो सौ divide by eight equal to twenty five, पच्चीस क्वांटिटी आप खरीदोगे। क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट है तो आस्क प्लीज, अनम्यूट करके पूछ लेना। सी हंड्रेड ट्रेड लोगे तो चालीस पचास ही चलेंगे, अगर टेक्निक इंप्रूव करते जाओगे तो साठ पैंसठ चलेंगे। अभी हम सिर्फ स्विंग क्या होता है वो समझ रहे हैं। लकीली सारे आपको विनर दिख रहे हैं, पर ऐसे नहीं होगा। ट्रेडिंग जब करोगे दस में से चार पांच चलेंगे, चार पांच नहीं चलेंगे। आपको इंप्रूव करते जाना है, एक परसेंट की रिस्क लेनी है, साइकोलॉजी पे काम करना है। सीखने जैसा अभी बहुत कुछ है। मैंने आपको सिर्फ ट्रेडिंग क्या होता है वो समझा रहा हूं, ये बेसिक बूट कैंप है। अगर इस पे कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। अच्छे स्टॉक का मतलब निफ्टी हंड्रेड, निफ्टी टू हंड्रेड, उसके आगे जाना नहीं है। निफ्टी हंड्रेड या निफ्टी टू हंड्रेड में ट्रेडिंग करनी है। कोई भी डाउट है तो अनम्यूट करके पूछ लो। Swing trading basic, swing trading के बेसिक्स क्लियर है। स्विंग ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, आवरली में ट्रेडिंग कर रहे हो आप, ये जो सिस्टम बता रहा हूं, लास्ट वीक का हाई ब्रेक होने के बाद आप ट्रेड ले रहे हो, वन परसेंट की रिस्क ले रहे हो, ठीक है।
सर ये टारगेट को कहाँ पे एंट्री कर, कर, करना है?
सॉरी,
सपोज यहाँ पे ये एंट्री हो रहा है ना, जैसे कि आपका एंट्री जो आपका 509 में एंट्री हो रहा है ना सर,
हाँ
तो स्टॉप लॉस जो ये 501,
आठ रुपए हो गया ना सर।
हाँ, तो टारगेट को कैसे करके उसमें एंट्री करेगा, मतलब कहाँ पे कैसे करके एंट्री करेगा
सर जब एक घंटे का जब कैंडल ये लाइन के ऊपर जब क्लोज हो जाएगा उसको बोलते हैं ब्रेकआउट हो गया, क्लोजिंग बेसिस।
टारगेट को?
क्लोजिंग बेसिस का मतलब कैंडल क्लोज हो गया एक घंटे का। अभी ये दिन सवा दस बजे, सवा दो बजे हुआ, जब भी होगा तभी आप यहाँ पे बाय करोगे, नीचे स्टॉप लॉस लगाओगे, ऊपर टारगेट लगाओगे।
हाँ, अच्छा, टारगेट किसी में भी डाल सकते हैं ना?
सॉरी,
टारगेट किसी में भी डाल सकते हैं ना?
पीसी में
टारगेट जो किसी अ, मतलब अ, किसी में मतलब कुछ उसमें इतना ही डालना बोल कर है क्या ना किसी जो भी कुछ डाल सकता है टारगेट?
टारगेट आपके ऊपर है। मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि जब आप ट्रेडिंग कर रहे हो ना, पहली साइकिल बहुत सिंपल रखनी है, reward to risk two to one रखना है।
अच्छा।
जितना भी स्टॉप लॉस, आठ रुपए का स्टॉप लॉस है तो सोलह रुपए का ही टारगेट रखना है। तीस ट्रेड होने के बाद आपको जब डेटा मिलेगा, कॉन्फिडेंस आएगा, आप जब सिस्टमेटिक बनोगे तब आपको डेटा बताएगा कि आगे कैसे बढ़ना है, धीरे धीरे आगे बढ़ना है।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है सर।
दो सौ रुपए देख के कहाँ पे जाओगे वर्ल्ड टूर पे? दो सौ रुपया तो मिल रहा है, चार सौ रुपया बराबर है।
हम्म हम्म।
पर अभी अगर आप सीखोगे तो बाद में जाओगे ना दुनिया को, मुझे भी लेके जाओगे घूमने को, बराबर है कि नहीं सर?
हाँ। <laughs>
आप भी चलो, पर अभी सीखना जरूरी है ना, अभी हमें प्रैक्टिस करना जरूरी है। अभी सिर्फ हमें सिस्टमेटिक होने पे ध्यान देना है, सिस्टम सीखने पे। इसीलिए अभी टू टू वन रखना है। और डेटा वगैरह स्टोर कैसे करना है ना, जर्नल करना है, वो तो सिर्फ सीखेंगे ना हम जब साइकोलॉजी के बुक में सीखेंगे जर्नल कैसे बनाना है।
हम्म हम्म।
ठीक है नईकुम जी।
सर यहाँ पे जहाँ पे प्लेन है ना, five zero five zero nine ऐसे जगह में एंट्री करना पड़ेगा। और कुछ अ, उसमें ऊपर में कैंडल का ऊपर में अ, छोटा सा लगती है ना, लती गया है, स्टिक गया है, उसमें एंट्री नहीं कर पाएगा ना?
सर ये जो लास्ट वीक का जो हाई था, मैं एक बार वापस बता रहा हूँ, उसके ऊपर ये जैसे कैंडल क्लोज हो गया, आपने एंट्री किया
अच्छा।
और फिर आपने टारगेट स्टॉप लॉस लगा दिया, बस और कुछ नहीं करना। ठीक है।
हाँ ठीक ठीक ठीक।
हाँ पूनम जी बोलिए। पूनम जी अनम्यूट नहीं हो रहा है।
आवाज आ रही है?
हाँ आ रही है पूनम जी आवाज।
हा, स्विंगसाठी आपल्याला इनसाइड कॅन्डल लागेल की हे आवरली कॅन्डलच आपण?
नहीं नहीं, ये सिस्टम है ना, ये आवरली कैंडल पे है।
हाँ.
आप सी ट्रेडिंग सिस्टम क्या होता है, एक लॉजिक होता है ना। स्विंग ट्रेडिंग में भी कई सिस्टम्स है, इसमें से एक ये सबसे सिंपल इफेक्टिव सिस्टम है जहाँ से आप चालू कर सकते हो आपका ट्रेडिंग करियर।
हाँ.
तो यहाँ पे हम आवरली कैंडल पे ट्रेड कर रहे हैं। अगर हम पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं तो जनरली क्या करेंगे, पोजिशनल ट्रेडर मंथली हाई ले लेगा और डेली पे करेगा।
ओके. हाँ.
बट हम हम स्विंग कर रहे हैं ना, तो हम वीकली हाई लेके आवरली पे कर रहे
ओके ओके.
हैं। Yes okay Poonam ji, thank you so much. James ji बोलिए।
Nilesh सर, अ, ये जो हम वीकली एवरेज ले रहे हैं, मूविंग एवरेज या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये मंडे टू फ्राइडे कर रहे हैं या जिस दिन हमको ट्रेड करना उसके पिछले सात दिनों के या पिछले पाँच दिनों के?
एक्सपोनेंशियल मूविंग उसके अभी जैसे अभी कल के लिए मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ ना, मुझे इन जनरल देखना है।
हाँ।
It's a very nice question. In general देखना है मुझे, आज का नहीं देखना है, मुझे इन जनरल ट्रेंड देखना है कि ये चलो अभी इन जनरल ये जस्ट अभी अभी ऊपर आया तो उतना अच्छा नहीं लग रहा है मुझे अंबुजा, बट पीवीआर मुझे अच्छा लग रहा है क्योंकि इन जनरल आप देखो तो कंसिस्टेंटली टेन ऊपर देख रहा है, ट्वेंटी ऊपर देख रहा है, और इन जनरल आज का कैंडल छोड़ के अदरवाइज ऑलवेज गोइंग अप।
हम्म। हम्म।
नौकरी देखोगे तो देखो वेरी नाइसली ट्रेंडिंग अप। तो मुझे एक कैंडल नहीं देखना है, मुझे इन जनरल ट्रेंड देखना है। और अभी मैं परसों के लिए ये सब सिलेक्ट कर रहा हूँ, मंडे के लिए।
हम्म। हम्म।
तो मार्केट चालू होने से पहले कभी भी हम कर सकते हैं सिलेक्ट।
बिल्कुल बिल्कुल, good, thank you.
Okay sir, thank you James ji.
Sir अ,
बोलिए बोलिए पूनम जी।
अ, इसमें पुल बैक एंट्री म्हणजे त्याचं काय नसतं ना?
पुल बैक एंट्री भी ले सकते हैं। पुल बैक एंट्री कैसे होती है इसमें कि कभी-कभी क्या होगा कि, अ, ये आपका लास्ट वीक का हाई है,
हम्म.
ओके, और यहाँ पे मार्केट रुका है फ्राइडे नाइट को, और मंडे को चालू यहाँ पे हुआ, तो ये मंडे को चालू यहाँ पे हुआ, दोपहर तक यहाँ पे आके यहाँ से रिवर्सल आ गया, हैमर बन गया वन आवर पे, तो that is also your reversal entry.
हाँ.
या तो फिर कभी-कभी ऐसे भी होता है कि पहली जो कैंडल है बहुत बड़ी बन गई, तो आप इतना दूर तो एंट्री नहीं लोगे, और फिर अगले दिन यहाँ से वापस हैमर बना या यहाँ से रिवर्सल आया, तो this is also reversal entry.
नाही.
क्योंकि एक सिंपल रूल है ना मार्केट का कि कोई भी रेजिस्टेंस जब ब्रेक होता है तो वो सपोर्ट बन जाता है।
बरं.
तो ये रिवर्सल आप ले सकते हो, reversal is also there, breakout is very simple, otherwise reversal, both is valid.
Thank you. बरं. Thank you.
Yes, okay, any any more questions? अगर किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। So you have to do how to identify support and resistance. Last week का हाई लेना है, अभी कुछ नहीं सोचना है, सिंपल सिस्टम। वो तो आप बा-, आगे आप सीखोगे। जैसे अभी, जैसे मैं अभी कुछ लोग मुझे पूछ रहे हैं तो थर्टी डे चैलेंज की बात करने वाला हूँ। I am going to tell you कि अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है, लाइफ टाइम मेंटोरशिप है, वहाँ पे अगर सीखना है, संडे को, संडे से हमारा ये जुलाई बैच चालू हो रहा है थर्टी डे चैलेंज। तो अगर वहाँ पे आप कई अलग-अलग टाइप के सपोर्ट रेजिस्टेंस सीखोगे, लेवल इन प्ले सीखोगे, एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल और डायनेमिक लेवल, ये सारे कंसेप्ट्स सारे कुछ सीखोगे अगर आपको सीखना है तो। मैंने अभी यहाँ पे एक बेसिक Yes, last high sir, high Mahesh ji, high, not low. Low is not needed in this system. ये सिस्टम में लो की जरूरत नहीं है, लास्ट वीक हाई की जरूरत है, ठीक है। तो अभी मैं जो लोग भी चाहते हैं you can tell me yes, अगर आप समझना चाहते हो, कुछ लोग ऑलरेडी पूछ रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको एक बार दिखा रहा हूं कि आप किस तरह से थर्टी डेज चैलेंज का पार्ट बन सकते हो और ये लाइफ टाइम मेंटोरशिप का पार्ट बन सकते हो। तो you can in chat box tell me yes if you are interested. Okay, और जो लोग यहाँ पे ऑलरेडी है, जैसे हमें हमारे राकेश जी है, कई लोग दिख रहे हैं, दिलीप जायसवाल जी है, गणेश जी है, अगर वो चाहे तो आपको अगर कुछ रिव्यू देना है, आप कैसे लर्न कर रहे हो उसके बारे में अगर आपको बताना है तो आप बता भी सकते हो। You can tell me in the chat box और रेज your hand अगर कोई स्टूडेंट है तो दूसरों को भी समझेगा कि ओके। हाँ, कॉल कर सकते हो आप सर, कोई इशू नहीं। पूनम जी आपका हाथ ऊपर है, आपको कुछ पूछना है? पूनम जी आपका हाथ ऊपर है, आपको कुछ पूछना है? अगर आ, पूछना है तो आप पूछ सकते हो। जस्ट I will, नहीं ना, ओके ठीक है, मैं हाथ नीचे कर लेता हूँ। ओके चलो, so I am going to tell you about this thirty days challenge जो अभी संडे से चालू हो रहा है, परसों से जुलाई की बैच चालू हो रही है। तो ये थर्टी डेज चैलेंज क्या है? This is thirty days challenge straight to profit challenge. इसका मतलब आपको पहले तीस दिन में नॉलेज अर्न करना है और ये चैलेंज आप कितनी भी बार अटेंड कर सकते हो, because right now the mentorship जो हम ऑफर कर रहे हैं that is life time, life time mentorship है। तो हर महीने में एक बैच होगा जिसमें हम हर मंडे को क्वेश्चन आंसर के लिए मिलते हैं, हर संडे को सुबह दस से एक एक बूट कैंप होता है जहां पे हम लर्निंग करते हैं, और मार्केट में हम दो बार लाइव मार्केट में मिलते हैं जहां पे हम ऑर्डर कैसे डालना है सारी चीजें सीखते। एक बेसिक बूट, एक बेसिक सेशन होता है मार्केट में, एक एडवांस सेशन होता है हर वीक में। तो यहाँ पे ये फोकस पहले थर्सडे और फ्राइडे को आप मुझे आज और कल, कल और आज हमने ये फोकस कॉल किया तो समझने के लिए मार्केट का बेसिक्स। ओके, नाउ इसके बाद जो लोग चैलेंज में आ रहे हैं, जो पेड मेंबर्स है, क्योंकि हमारे पास 600-700 लोग पेड मेंबर्स है, लाइफ टाइम मेंबर्स है, तो वो लोग 10 बजे का संडे का बूट कैंप अटेंड करेंगे। इसमें पहला जो बूट कैंप होगा, मैंने आपको स्विंग का थोड़ा सा आइडिया दिया। स्विंग ट्रेडिंग में अभी यही सिस्टम में बहुत कुछ सीखने जैसा बाकी है। तो swing trading, intraday trading, scalping, ना, अलग अलग चार्ट पैटर्न्स, कैंडलस्टिक पैटर्न, बहुत कुछ है। तो ये सारा आप इस संडे को 10 से 1 सीखोगे। मंडे को क्वेश्चन आंसर होगा। क्वेश्चन तो मैं सेशन में भी लेता हूं, फिर भी अलग से क्वेश्चन आंसर होगा। फिर वीक में 2 दिन लाइव मार्केट में मिलेंगे। फिर नेक्स्ट संडे को साइकोलॉजी, रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट, ये सबसे निग्लेक्टेड बट सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि market is all about psychology and risk management, but ये चीज कोई नहीं सिखाता जो आपको यहाँ पे डिटेल में सीखने को मिलेगी। ओके, ये पार्ट होगा नेक्स्ट मंडे को, नेक्स्ट संडे को। उसके अगले संडे को होगा, यानी ये 7 तारीख को होगा, ये 14 तारीख को आप प्राइस एक्शन में जाओगे। प्राइस एक्शन में आपको पुल बैक क्या होता है, ब्रेकआउट क्या होता है, डायनेमिक लेवल क्या होती है, लेवल इन प्ले क्या होती है, एलओसी क्या होती है, bread and butter system, dominating technique सीखने को मिलेगा, जिसको बोलते हैं मार्केट इमोशन मास्टरी, मार्केट का इमोशन समझना। और फिर अगले दो, दो वीक होंगे, यानी 21 और 28 जुलाई, वहां पे हम ऑप्शंस और फ्यूचर सीखेंगे। ऑप्शंस के basics, option trading, buying, selling, future, commodity, currency. तो ये 5 वीक का, अगले 5 वीक का पूरा प्रोग्राम है और ये लाइफ टाइम रिपीट होते रहेगा 4 से 5 वीक में, यानी हर महीने में एक नया बैच बनेगा, आप लाइफ टाइम अटेंड कर सकते हो और आने वाले 3-4 महीने के अंदर आपको एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने की कोशिश करनी है। ओके, यहाँ पे पहली जो साइकिल ट्रेडिंग की आप चालू करोगे, सिंपल जैसे मैं बोल रहा था, रिवॉर्ड रिस्क 2 टू 1 रख के आप चालू करोगे। आप साइकोलॉजी में सीखोगे जर्नल कैसे करना है, रिव्यू कैसे करना है, माइंडसेट डायरी कैसे बनानी है, trading plan, checklist, journal. Then cycle 2 generally आप जो ट्रेडिंग करते हो वो थोड़ा सा एलओसी पे करते हो, because it's a very strong system, dynamic level पे करते हो, रिवॉर्ड रिस्क बढ़ा देते हो। उसके बाद थर्ड से आप जो करते हो डेटा ड्रिवन, इसका मतलब डेटा आपको बताता है कि क्या करना है, तो ये एक एक स्टेप करके आप करते जाते हो। एंड मंडे क्वेश्चन आंसर होता है, बूट कैंप में भी क्वेश्चंस होते हैं, ग्रुप में भी क्वेश्चंस होते हैं। सपोर्ट नंबर्स आपके पास है 7 days, 11 to 7, 11 to 6, 11 to 6, 7 days आपके पास सपोर्ट होता है। मेरा नंबर तो आपके पास ऑलरेडी है। और ये जो लाइफ टाइम मेंटोरशिप है, यहाँ पे हम मंगलवार और गुरुवार को लाइव मार्केट में मिलते हैं। हर एक चीज का रिकॉर्डिंग आपको मिलता है लाइफ टाइम। अभी 20 जुलाई को हमारा ऐप भी चालू हो जाएगा, तो आपको ऐप का एक्सेस भी मिलेगा, एंड्रॉयड ऐप और एप्पल का ऐप। तो ये बहुत लोगों को पता नहीं है, तो ऐप भी चालू हो जाएगा 20 जुलाई से, ठीक है ना। तो ऐप पे आप एक्सेस कर सकते हो। अभी मोबाइल, टैब, लैपटॉप पे आप पूरा एक्सेस कर सकते हो। You can access everything using mobile, laptop और टैब राइट नाउ।
और ये भी आपको अभी लाइफ टाइम के लिए है। यस, मोबाइल, मोबाइल से भी कर सकते हो, वो कोई इशू नहीं। ओके, तो ये आपको लाइफ टाइम लॉगिन है, यहाँ पे सारे वीडियोस है, सारे लेक्चर्स ऑलरेडी है, और ये सारे लेक्चर्स आप आज रात से भी देख सकते हो। You can start attending all the lectures from today also अगर देखना है तो, बट आई विल रिकमेंड कि go step by step as per my instructions, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। संडे को सुबह बूट कैंप होता है, मंडे को क्वेश्चन आंसर होता है। और ये आपका गोल है आने वाले दो से तीन महीने में आपको बढ़िया इनकम सोर्स बनाना है, और इसके लिए आपको ये लाइफ टाइम मेंटोरशिप दिया है, लाइव प्लस रिकॉर्डेड, जिसमें basic to advance everything is there, mindset, trading, riskmanagementfomofeargreeddeeptradingpsychology और market psychology, everything is there. और हर महीने में थर्टी डेज का चैलेंज होते रहेगा, बैच होते रहेगा, आप कितनी भी बार अटेंड कर सकते हो, लाइफ टाइम अटेंड कर सकते हो। तो जो लोगों को इसमें हिस्सा लेना है और लाइफ टाइम मेंबर बनना है, उनके लिए कोर्सेस, कंसल्टिंग और कम्युनिटी तीनों चीजें हैं। आप व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप बात कर सकते हो, ओपन व्हाट्सएप ग्रुप है। यहाँ पे आपकी साइकोलॉजी पे काम होता है, माइंडसेट के कोर्सेस पे। उसके बाद में यहाँ पे आपके टेक्निक पे काम होता है, सारी टेक्निक्स आप सीखते हो, basic to advance, absolute basic से हाईएस्ट एडवांस तक सब कुछ सीखते हो। और लास्ट में मार्केट का ये जो, अ, हायर जो कोर्स है वो भी आपको इसी में मिलता है, dynamic level, levelling play, LOC and everything. तो ये जो ऑफर है, तो इसकी वेबिनार की जो कॉस्ट है इलेवन थाउजेंड समथिंग है, इलेवन थाउजेंड समथिंग है। बट आज के लिए क्योंकि आपने अभी दो दिन ऑलरेडी यहाँ पे स्पेंड किया और इतना कुछ सीखा है, आपके लिए ये लाइफ टाइम का जो ऑफर है, जो लोग करना चाहते हैं, कितने लोग करना चाहते हैं let me know in the chat box. अगर कोई करना चाहता है तो ही मैं दूं, नहीं तो फिर मैं आगे जाऊं, why to waste time, right. तो जो लोग करना चाहते हैं let me know in the chat box फटाफट। ओके, तो ये life time mentorship with thirty days challenge, life time mentorship आपको मिल रही है आज के दिन only and only at five eight six seven में। आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे आना है, यहाँ पे आके आपको नाम डालना है, ईमेल डालना है और आगे जाना है। ओके, और आपको लाइफ टाइम मेंटोरशिप में हिस्सा लेना है। इमीडिएटली आपको ग्रुप का लिंक आएगा, आपको ग्रुप में ऐड भी कर देंगे। आपको फोन पे जीपे का अगर नंबर चाहिए तो फोन पे जीपे का नंबर भी दे रहा हूँ। और आप में से जो भी लोग पेमेंट कर रहे हैं इमीडिएटली आपका फोन नंबर ग्रुप पे डाल सकते हो। आप जैसे ही फोन नंबर ग्रुप पे डालोगे वी विल ऐड यू।
ओके, एंड अगर कोई डाउट्स है तो you can ask any doubt. तो कोई भी डाउट होगा आपके मन में तो you can ask any doubt. Basically आपका यहाँ पे मोटो ये होता है कि आप कम से कम समय में एक बढ़िया प्रोफेशनल ट्रेडर बनो। जो आदमी प्रोफेशनल ट्रेडर बनेगा वही आगे जाके प्रॉफिटेबल बनेगा, दूसरा कोई नहीं बनेगा। It's very simple. तो आपको बेसिकली मैंने सारा डिटेल्स दे दिया है और जो लोग करना चाहते हैं वो जल्द से जल्द यहाँ पे I will show you more things also you wish. Okay, जो लोग पेमेंट कर रहे हैं फो-, फोन नंबर दे दीजिए। ओके, यहाँ पे आपको गेम प्लान मिल रहा है, आप लाइव मार्केट में मिल रहे हो। ये आपकी ओपन कम्युनिटी है जहाँ पे आपके ओपन व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे आप हो। आप self control, market emotion mastery और मल्टीपल इनकम सोर्स बनाने का काम करोगे। और इसका इलेवन ट्रिपल नाइन कॉस्ट है, बट आज के दिन आपके लिए ये cost special cost only five eight six seven है लाइफ टाइम के लिए। पहला गोल है कि बड़ा लॉसेस रोकना है, करेक्ट कैपिटल और करेक्ट रिस्क मैनेजमेंट के साथ ट्रेड करना है, फियर फोमो ग्रीड निकालना है, ओवर ट्रेडिंग रिवेंज को खत्म करना है और कंसिस्टेंटली प्रॉफिटेबल बनना है। ये आपके गोल्स है और ये गोल्स के लिए आपको काम करना है। आप मोबाइल से भी कर सकते हो लर्निंग। आपको स्विंग से चालू करना है, कैपिटल दस हजार रुपए चाहिए, दिन का आधा घंटा दे सकते हो। सपोर्ट और टीचिंग कैसा है जो भी है आपके सामने है, आपको पता है कि टीचिंग कैसा है क्या है, आपने ऑलरेडी देख लिया। ठीक है, your learning starts from Sunday. कल हमारा एक छोटा सा वेलकम होगा and your learning will start from Sunday. So जो लोगों को भी पेमेंट करना है फटाफट पेमेंट कर लो। यस, अगर आप ऑलरेडी हो तो आपको क्यों करना है, फिर आपको वापस पेमेंट थोड़ा ही करना है। यू आर ऑलरेडी पार्ट ना Mahesh ji, so you don't need to. वो ये मैंने इन-, उनके लिए बताया जो ऑलरेडी पार्ट नहीं है, पार्ट बनना चाहते हैं उनके लिए बताया, बाकी किसी को पेमेंट नहीं करनी है। <laughs> डबल डबल पेमेंट मत करो, ठीक है ना। और किसी को कुछ पूछना है, कहना है तो यू कैन टेल। अगर किसी को भी कुछ बात कहनी है, कोई स्टूडेंट को भी कुछ कहना है, यहाँ पे वृशाली जी दिख रही है मुझे, वृशाली जी, सुनील जी, वसंत पाटिल जी, वंदना जी, उग्रम जी, काफी स्टूडेंट्स भी दिख रहे हैं मुझे, और कुछ नए लोग भी दिख रहे हैं। राम जी नए हैं शायद, जेम्स जी नए हैं शायद, कुछ नए लोग भी दिख रहे हैं, तो अगर किसी को भी कुछ भी पूछना है तो आप पूछ सकते हो, अनम्यूट करके बात कर सकते हो, अगर कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। और जो लोगों को, जो लोगों ने पेमेंट किया है, हाँ तो नए लोगों के लिए ही है ना ये, आपको बेसिक से आपको सब कुछ तो यहाँ पे मिल रहा है, नए लोगों के लिए तो है ही ना ये। दो दिन बेसिक तो अटेंड किया, अभी आपको आगे जाना है, तो आगे जाना है तो आप पेमेंट कर सकते हो और जुड़ सकते हो, जिनको आगे जाना है उनके लिए। ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है, there is no compulsion. Okay. नहीं, मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं और सिखाने के लिए सेबी रजिस्टर्ड होने की कोई आवश्यकता नहीं है। सिखाने के लिए सेबी रजिस्टर, सेबी रजिस्टर उसके लिए लगता है जो टिप्स देता है, कॉल्स देता है। We do not give any tips और कॉल्स, रादर हमारा जो कंसेप्ट है ए एन जी आत्मनिर्भर जोन, हमारा कंसेप्ट ये है कि आप आत्मनिर्भर बनो, आप किसी के भी ऊपर डिपेंडेंट रहोगे, किसी कॉल वाले के पास कब तक रहोगे? जैसे ही दो तीन स्टॉप लॉस लगेंगे आप भाग जाओगे। You have to be self dependent, किसी के ऊपर डिपेंडेंट होके कभी भी, मैंने मेरे 20 साल के करियर में कभी देखा नहीं कि कोई ऐसा ट्रेडर ये जो कॉल यूज करके अमीर बना। It never happens. Okay, आपको चाहिए, आपको चाहिए मेरा, अगर आपको प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट चाहिए तो मैं दे सकता हूँ। I can give you my profit loss statement. अभी रिसेंट है, you can see the consistency. आज का भी, आज का भी विनर है, 10 या 12 विनर है लगातार। ओके, और ये इस साल का, इस साल का है ये। Okay, if you want to see you can see that. नहीं, पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में मैं क्या बताऊं, मैं मेरा see I don't have any investing का मेरा कोई स्टडी नहीं है। आई एम अ ट्रेडिंग, मैं ट्रेडिंग सिखा सकता हूँ, साइकोलॉजी सिखा सकता हूँ। पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में मैं क्या बोल सकता हूँ, कुछ नहीं बोल सकता ना। कॉल सेलर्स ट्रैप वगैरह जो, right, you, you know that, उसके लिए आपको क्या करना है you know already. Okay, Laxman Kumar ji बोलिए।
हेलो। हाँ Nilesh sir, good evening.
Good evening.
ICICI bank देख सकते हैं क्या?
किस एंगल से देखना है आपको, क्या करना है इसको?
वो खाली उसका देखना है कि मार्केट मंडे को क्या रहेगा, बुलिश रहेगा या बेरिश होने का चांसेस है। थोड़ा सा कुछ फंस गया है उसमें।
कोई अ, आप मुझे व्हाट्सअप कर दो, मैं आपको ट्रेंड के बारे में बोल सकता हूँ, ज्यादा तो कुछ बात नहीं कर सकते as per regulation, but trend के बारे में I will टॉक।
नहीं नहीं, वही ट्रेंड का मतलब क्या हो सकता है उसमें का चांसेस।
हाँ, पर अभी अभी क्या होगा, यहाँ पे जो अभी अभी जो यहाँ पे जो सेशन है वो क्या होता है, आपने पूछा फिर कोई बैंक निफ्टी पूछेगा, वो तो बहता चला जाता है, तो इसके लिए ये सेशन में हम ये नहीं करेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा ठीक है, मैं व्हाट्सअप करूंगा आपको सर, व्हाट्सअप कर।
Yes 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 yes.
Okay, thank you.
So और किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो, जिसको भी एडमिशन लेना है। परसों से संडे दस बजे हमारा जुलाई बैच चालू हो रहा है, ओके, इक्विटी के बूट कैंप से। तो किसी को, किसी को भी किसी भी हालत में उसको मिस नहीं करना है, संडे को मिस नहीं करना है, ठीक है ना, किसी भी हालत में। और अगर मिस कर देते हो तो रिकॉर्डिंग तो है, नॉट टू वरी। बाकी कोई डाउट है, अगर संडे चैलेंज के बारे में कोई डाउट है, लर्निंग के बारे में कोई डाउट है, कोर्स के बारे में कोई डाउट है, साइकोलॉजी के बारे में कोई डाउट है तो पूछ लो, because we will be closing.
सर को sir
कुछ एडमिशंस हो रहे हैं, जैसे ही उनका पेमेंट खत्म हो जाएगा we will be closing.
Sir hello sir.
जुलाई दस से मैंने दिखाया ना शेड्यूल, तो पूरा दिखाया मैंने, दिखाता हूँ वापस। नैकुम जी बोलिए,
सर वो रिकॉर्डिंग जो वेबसाइट में जाकर कौन सा ये मैं कभी कभी व्हाट्सएप में आता ही नहीं है।
कोई समझ नहीं रहा है कुछ भी मुझे।
नहीं नहीं सर, व्हाट्सएप हम लोग का ग्रुप में ना जो रिकॉर्डिंग है वो कभी कभी आता ही नहीं है, अप, अपलोड नहीं करता है।
आपको लिंक चाहिए, देता हूँ, एक मिनट देता हूँ मैं आपको,
हाँ, लिंक हमको शेयर कर दीजिए अगर ऑनलाइन से देखेंगे।
लिंक देता हूँ मैं आपको चैट बॉक्स
Hello Yogesh sir, good evening. Yogesh बात कर रहा हूँ वलंजू। एक्चुअली मैं ओल्ड स्टूडेंट हूँ, बट मेरे due to some personal reason मैं अटेंड नहीं कर पाया काफी सारे क्लासेस।
आपको बस आईडी पासवर्ड रीसेट करना है, पासवर्ड रीसेट करना है।
तो
आप मुझे व्हाट्सएप पे हाई करो, पासवर्ड अगर वो नहीं यूज हो रहा है तो रीसेट हो जाएगा।
और मुझे वो एक्चुअली जो ओल्ड वाले रिकॉर्डिंग थे वो भी मिल जाएंगे तो भी चलेगा, मैं उसके ऊपर से ट्राई कर लूंगा और फिर।
हाँ मिलेगा ना, वो तो लाइफ टाइम है, वो तो मिलेगा ना, क्यों नहीं मिलेगा।
ओके ओके सर, ओके मैं ठीक है हाई कर देता हूँ आपको आप।
अभी जो लिंक डाला है मैंने चैट बॉक्स में, जो लिंक डाला है वो लिंक पे आप आईडी, आपका ईमेल और पासवर्ड डाल के देख लो, अगर नहीं हो रहा है तो मुझे हाई कर दो।
हाँ हाँ ठीक है सर, ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो सारे रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगे ना? Okay sir, thank you.
Any more questions? और कुछ पूछना है किसी को? किसी को भी कोई डाउट है, कुछ पूछना है तो यू कैन आस्क। ओके, Any question if you have, you can ask at the earliest, क्योंकि we are waiting for the एक लास्ट दो पेमेंट्स आ रही है, उसके लिए हम वेट कर रहे हैं, then we will be closing. Okay, क्योंकि वैसे भी बहुत कम सीट्स है जुलाई बैच में, so will be closing very soon. जिनको भी एडमिशन लेना है they can take and then we are closing. Raghu ji आपको कुछ सवाल पूछना है? एनी क्वेश्चन? आप दिख रहे हो मुझे, इसके लिए पूछ रहा हूँ। Abhijit ji, Ashok ji, Ashwini Kumar ji, Dhaval Shah ji, Dilip ji, thank you so much. Dilip Jaiswal ji, Dharmendra Kumar ji, James ji, thank you so much. Kumaresh ji, Meena ji, Jagdish Lohar ji, Pramita ji, Parmita ji, Purav ji, Raghu Gupta ji, thank you so much. SP Pandey ji, Sudarshan Sahu ji, Sukant Parida ji, thank you so much. Sukesh ji, Suresh M K Suresh ji, Tarahat Naikum ji, T N L user, Ugram ji, Vandana ji, Vijay Shri, Sunil ji, Vrushali ji और Yogesh ji, thank you so much. If any more any more question you can ask, otherwise we are closing for the day. Thank you so much. और संडे से हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, we are starting from Sunday. और संडे को जितने भी पेड मेंबर है संडे को अटेंड करना है, संडे का बूट कैंप, ठीक है ना? चलो, थैंक यू। और अभी दो ही सीट्स है, तो अगर परिडा जी, जो लोगों का पेमेंट अभी आ रहा है अभी भी बाकी है, क्योंकि परसों से बैच चालू हो जाएगी, तो मैं एक बार आपको पर्सनली लिंक भेज रहा हूं, ओके? तो अगर एक दो जन का पेमेंट शायद अटक रहा है तो इसके लिए मैं उनको पेमेंट का लिंक भेज रहा हूं, and then I am closing, okay, so that they get the opportunity. Thank you so much, good bye, good bye. मुझे कॉल कर सकते हो, किसी को कॉल करना है तो मैंने मेरा नंबर दिया हुआ है। थोड़ी देर पहले किसी ने कॉल के बारे में पूछा था, तो मैंने मेरा नंबर यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है ना? Thank you so much, thank you
Sir मैंने ही पूछा था, परिडा
Good night sir.
Mukesh ji.
परिडा बोल रहा हूँ, मैंने ही पूछा था।
Okay, हाँ आपने पूछा था, ओके ठीक,
I will call you.
या या ओके।
Second day video Parmita ji, second day video यानी आज का वीडियो ना, तो आज का वीडियो तो आज रात को लेट या कल आ जाएगा Parmita ji, don't worry. Okay, thank you so much. Bye. या good night, good night, good night everyone, thank you so much.
Good night sir, good night.
चलो बाय।
Bye bye.